नमस्कार स्टूडेंट, मैं विक्रम सहरावत आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म bihar adda247 पे। तो जो भी स्टूडेंट अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं जल्दी से जुड़ जाएं। और आज हम बात करने वाले हैं सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी के पेपर के बारे में, जो भी रिसेंटली एग्जाम हुआ था आपका और जो आपका कैंसिल हो गया था, उस एग्जाम के बारे में हम बात करेंगे। प्रीलिम्स का जो एग्जाम था सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी, हमने इससे पहले तिरसठवां बीपीएससी का एग्जाम डिस्कस किया था, पैंसठवां बीपीएससी का एग्जाम डिस्कस किया था और सड़सठवां आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। देखो, प्रीवियस ईयर पेपर एक दोस्त की तरह होते हैं जो हमेशा आपको राय देते हैं। आपको लगता है प्रीवियस ईयर पेपर तो जो है आ, कुछ भी नहीं होते, कईयों को लगता होगा प्रीवियस ईयर पेपर को देखने का क्या फ़ायदा, लेकिन प्रीवियस ईयर पेपर जो है एक दोस्त की तरह होते हैं जो बार बार आपको बताते हैं कि आपको क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और कितना डीपली पढ़ना है। ये सब कुछ कैसे आइडिया होता है प्रीवियस ईयर का पेपर देखने के बाद। तो प्रीवियस ईयर का पेपर मस्ट है किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो प्रीवियस ईयर का पेपर ही आपको बताता है कि आपको इस एग्जाम की तैयारी करनी है या नहीं करनी है, क्या आप इस एग्जाम को निकाल सकते हैं, आपकी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी, ये स्ट्रेटेजी कैसे बनेगी, प्रीवियस ईयर का पेपर देखने के बाद बनेगी। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर का पेपर हम डिस्कस करेंगे सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी का। और कई अगर किसी स्टूडेंट को ये लग रहा है कि एग्जाम पोस्टपोन्ड हो जाएगा तो एग्जाम बिल्कुल पोस्टपोन नहीं होने वाला, हंड्रेड परसेंट एग्जाम होने वाला है इक्कीस सितंबर को। और ये भी मैं आपको बता दूं, जिस स्टूडेंट को नहीं पता है कि गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि एग्जाम दो शिफ्ट में नहीं होगा, दो बार में नहीं होगा, एग्जाम एक ही बार में होगा, ये गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है। और बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का नोटिफिकेशन भी आ चुका है कि एग्जाम एक ही पाली में कंडक्ट करवाया जाएगा, दो पालियों में कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा। जहां तक परसेंटाइल सिस्टम की बात है, इस पर कोई विचार नहीं किया गया। एग्जाम पोस्टपोन्ड की बात है, कोई विचार नहीं किया गया। ठीक है, और इसके अलावा एग्जाम को आठ से नौ महीनों में करवाने का सारा प्रोसीजर करना, इस पर भी कोई डिसाइड नहीं किया गया। और लेकिन ये डेट आ चुकी है कि इक्कीस सितंबर को एग्जाम होगा। और जो ज़्यादा केंद्र बनेंगे उनके लिए भी जो है डिस्ट्रिक्ट अधिकारियों को बोल दिया गया है। तो जल्दी से आ जाएं जो भी स्टूडेंट हमारे साथ नहीं आया है। प्रिया रानी, राहुल राज और काफ़ी सारे स्टूडेंट हमारे जुड़ चुके हैं। तो जो भी स्टूडेंट अभी तक नहीं जुड़ा है जल्दी से आ जाएं भाई। सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी हम डिस्कस करने वाले हैं। और थॉट ऑफ the day कहता है कि आप में वो सब कुछ है जो आपको आप बनाती है, तो खुद पर भरोसा करें और आगे बढ़ते रहे। आपके अंदर सब कुछ है, हर सवाल का जवाब आपके अंदर, किसी से कुछ भी पूछने की जरूरत नहीं है।
आप ही जानते हैं कि आपके अंदर क्या कमी है। आप सभी को पता है आपके अंदर क्या कमी है। अगर एक दो बार आप फेल हो चुके हैं किसी भी एग्जाम में तो आपको पता है कि आप क्यों फेल हुए हैं, ठीक है। आप पूछते हैं दूसरों से भाई क्या करूं, क्या स्ट्रेटेजी रहे, बात नहीं बन रही, लेकिन आप अपने दिल पर हाथ रखो और पूछो कि आपको नहीं पता है, आपको सब कुछ पता है। आपका दिल सब कुछ जानता है कि क्यों आपका एग्जाम नहीं निकल रहा, क्यों आप जो है फेल हो गए थे और क्यों आपकी तैयारी नहीं हो पा रही। आपका दिल जानता है, दिल पर हाथ रखो, दिल से, से पूछो और जो कमियां हैं उसको दूर कर लो। उन कमियों को कोई और दूर नहीं करेगा, आप ही दूर करेंगे और आपको पता है कि क्या कमियां हैं, ठीक है। मेरे मैं मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको पता है, हर कमी के बारे में आपको पता है, आपकी अच्छाइयों और बुराइयों के बारे में आप सब कुछ जानते हैं। अनजान ना बने और जो कमियां उनको दूर करें और एग्जाम को क्लियर करें। तो ये भाई मैं कहना चाहूंगा। तो जल्दी से शुरुआत करते हैं, जल्दी से शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं भाई, सेशन की शुरुआत करते हैं। ये भाई मेरे बारे में इंफॉर्मेशन है। मेरा नाम विक्रम सहरावत है स्टूडेंट, और पिछले सात साल से लगातार कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से टीचिंग को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन बनाया जा सके। और छोटे छोटे कोचिंग सेंटर से शुरुआत करी थी पढ़ाने की, फिर खुद का कोचिंग सेंटर खोला, लॉकडाउन तक वो चलाया, फिर भाई मुखर्जी नगर के एक बड़े कोचिंग सेंटर में पढ़ा रहे थे, कुछ साल वहाँ पर पढ़ाया, और अभी जो है आपका सात महीने से adda247 के साथ जुड़े हुए हैं। तो लगातार हमने कोशिश किया है कि टीचिंग को कैसे सिंपल बना सके, साइंटिफिक बना सके, इफेक्टिव बना सके और रिजल्ट ओरिएंटेड टीचिंग को बना सके। ये हमारी लगातार कोशिश रही है, ठीक है। और जहां तक बीपीएससी, यूपीपीसीएस, एचसीएस के अंदर जो कई सारी सफलताएं मिली है, और ये भाई एक बार यूपीपीसीएस का एग्जाम हुआ था और दो दिन में 25 से ज़्यादा क्वेश्चन जो है आ गए थे, तो ये एक बड़ी सफलता थी, इसको मैंने डाला भी था ग्रुप में। तो ये भाई जो है इसमें पढ़ाने में काफ़ी सफलता मिली है पिछले कुछ सालों में। और कई सारे स्टूडेंट के मन में भ्रम रहता है कि सर हम तैयारी करें क्या ना करें, हम बीपीएससी की तैयारी करें या ना करें। काफ़ी सारे हमारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो ssc की तैयारी कर रहे हैं, bihar ssc की, दरोगा की तैयारी कर रहे हैं, कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, मद्य निषेध की तैयारी कर रहे हैं। उनके दिल में ये रहता है कि क्या मुझे बीपीएससी का फॉर्म भरना चाहिए नहीं भरना चाहिए। देखो भाई, बीपीएससी का फॉर्म भरने में क्या दिक्कत है आपको, ठीक है। बीपीएससी का फॉर्म जरूर डालो और थोड़ी सी भी जिसकी जीएस अच्छी है उसको बीपीएससी का एग्जाम देना चाहिए। कोई इसकी एज लिमिट नहीं होती जैसे यूपीएससी में होती है। उसके बाद एग्जाम देने में क्या दिक्कत है, और थोड़ा सा भी अगर जीएस में ध्यान दे दोगे तो बीपीएससी निकालना मुश्किल नहीं है, बस आपको कंटिन्यू होना पड़ेगा, ठीक है। आपको कंटिन्यू होना पड़ेगा। जैसे एक रेसर होता है ना, दौड़ने वाला दौ, दौड़ने वाला रेसर होता है, वो इतनी तेज नहीं भागता, जो 40-40 किलोमीटर होते हैं आप देखना बिल्कुल मंदे मंदे भागते हैं, और जो उसका स्टेमिना रह जाता है ना एंड तक, वो जीत जाता है। तो इसी प्रकार आपको जो है, ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना है डेली, आपको थोड़ा थोड़ा पढ़ना है, लेकिन लगातार जो पढ़ पाएगा वो जो है एग्जाम को क्लियर कर देगा। तो कौन करे बीपीएससी की तैयारी, कौन करे? देखो तीन लेवल के स्टूडेंट मैंने डिवाइड किए हैं। एक है जो ssc की तैयारी करते हैं, एक जो पीसीएस की तैयारी करते हैं, एक है जो आईएएस की तैयारी करते हैं।
मैं सभी ssc वालों को रिकमेंड करूंगा जिनका थोड़ा सा भी जीएस अच्छा है, जो भी ssc वाले स्टूडेंट है जिनका थोड़ा भी जीएस अच्छा है, वो बीपीएससी को जरूर ट्राई करें। थोड़ा सा जीएस पे ध्यान दोगे तो बीपीएससी आप क्लियर कर सकते हो। आईएएस वालों को तो करना ही करना है, क्योंकि उनके पास एक सेकेंडरी ऑप्शन होता है। अगर यूपीएससी नहीं निकला तो पीसीएस जो बेटर है। और कई बार हमने ऐसा भी देखा है जिसका पीसीएस निकल जाता है, जिसका बीपीएससी निकल जाता है, फिर वो आसानी से कॉन्फिडेंस आ जाता है और आसानी से यूपीएससी भी निकाल देता है। ठीक है, इसके अलावा कई सारे हमारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो टीचर हैं, जो हाउसवाइफ है, जिनकी एज हो चुकी है, जो कहीं और काम कर रहे हैं, तो आपके लिए बीपीएससी सुनहरा मौका है। इसकी एज लिमिट काफ़ी ज़्यादा है, कोई इसके जो है इसकी जो है अटैम्प्ट की लिमिट नहीं होती। और थोड़ा सा जो है आप जीएस पे ध्यान दोगे, मैथ रीजनिंग वगैरह, इंग्लिश वगैरह पे आपको इतना जो है ध्यान देने की जरूरत नहीं है। ठीक है, जीएस पे थोड़ा सा अगर आप ध्यान दोगे तो आप एग्जाम को निकाल सकते हो। तो ये जो है आपके बाकियों के लिए तो ये रामबाण है, बाकियों के लिए रामबाण है। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं भाई, शुरुआत करते हैं। अड्डा की एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं और बिहार अड्डा को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन भाई आपका सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी से ये रहा। सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया था इतिहास का कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल गुजरात में स्थित है। आपको बताना कौन सा हड़प्पा का स्थल गुजरात में स्थित है, कौन सा हड़प्पा स्थल गुजरात में स्थित है। लोथल, डाबरकोट, कालीबंगा, राखीगढ़ी, उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से सभी। कौन सा हड़प्पा स्थल गुजरात में स्थित आपको बताना है, कौन सा हड़प्पा स्थल गुजरात में स्थित है। देख, बहुत सारे स्टूडेंट हमारे ऐसे हैं जो जिनका एग्जाम है 20 दिन के बाद, 20 दिन तो नहीं कहेंगे और भी कम दिन आप कह सकते हो, 18-19 दिन के बाद जिनका एग्जाम है और जिनको टेंशन है कि करे तो क्या करें, पूरा साल नहीं पढ़े, ऐसे भी हो सकते हैं कई सारे स्टूडेंट जो पूरा साल पढ़े ऐसे भी हैं और अब जाके नर्वसनेस हो रही है। अभी नर्वसनेस नहीं करनी आपको, करंट अफेयर जो है शुरुआत में करंट अफेयर को पक्का करें और फिर जीएस को जैसे क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ क्वेश्चंस की फॉर्म में पढ़ें, ऐसे जो है टीचर से पढ़ सकते हैं जो थोड़ा डिटेल में करवाता हूँ चीज़ों को, आपके लिए बेहतर रहेगा। ठीक है, तो शुरुआत करते भाई, पहला आपका जो है क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल गुजरात में है। तो गुजरात में देखो एक तो लोथल है, लोथल जो है गुजरात में है, लोथल जो है गुजरात में है। ठीक है, राखीगढ़ी हरियाणा में है, कालीबंगन जो है वो राजस्थान के अंदर है। लोथल की अगर बात करें तो लोथल कहाँ पर है भाई? लोथल है गुजरात के अंदर, लोथल है गुजरात के अंदर, ये हड़प्पा सभ्यता का स्थल है, गुजरात के अंदर मौजूद है। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता की अगर बात करें तो हड़प्पा सभ्यता जो है इसकी डेट 2550 से 1750 50 तक बताई जाती है। 2550 से 1750 बीसी तक इसकी डेट बताई जाती है हड़प्पा सभ्यता की। शुरुआत में हड़प्पा मिला था तो हमने इसको हड़प्पा सभ्यता कहना शुरू कर दिया। हड़प्पा की खोज किसने करी थी? दयाराम साहनी ने करी थी 1921 में, और जॉन मार्शल उस टाइम पे।
आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के हेड होते थे। तो 1921 में हड़प्पा की खोज हुई थी, हड़प्पा की खोज हुई थी 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा, दयाराम साहनी के द्वारा। और उस टाइम पे आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के हेड कौन थे? आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जो उस टाइम पे हेड थे उनका नाम था जॉन मार्शल। जॉन मार्शल जो है उस टाइम पे आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के हेड थे, ठीक है। तो इनके नेतृत्व में हड़प्पा की खोज हुई, तो उसको हमने शुरुआत में हड़प्पा सभ्यता कहा कहना शुरू कर दिया। और ऐसा नहीं था कि हमको पता नहीं था अंग्रेजों को कि यहाँ पर कोई सभ्यता है 1921 से पहले, 1921 से भी पहले मुझे पता था, लेकिन वे मानते नहीं थे कि भारत में भी ऐसी सभ्यता हो सकती है। उसके बाद हम बात करते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं लोथल के बारे में। तो लोथल से रिलेटेड आपको याद रखना है कि लोथल किस नदी पर है, किसने इसकी खोज की और लोथल में क्या क्या मिला। आपको एक ट्रिक मैं बताता हूँ, आपको याद रखना, भगवा रंग का गज, भगवा रंग का गज, भगवा रंग का गज आपको याद रखना, भगवा रंग का गज, ठीक है। तो अगर लोथल की अगर हम बात करें तो लोथल किस नदी के किनारे है, तो याद रखना लोथल जो है भोगवा नदी के किनारे है, भोगवा नदी के किनारे है। इसकी खोज किसने करी, तो इसकी खोज अगर आपसे पूछे, इसकी खोज करी रंगनाथ राव ने, रंगनाथ राव के द्वारा इसकी खोज की गई, रंगनाथ राव के द्वारा। और कहाँ पर है ये? गुजरात के अंदर मौजूद है, गुजरात में मौजूद है। तो आपको याद रखना है भगवा रंग का गज। और ये भी एग्जाम में पूछता है कि बताओ यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मिली। लोथल के अंदर कई सारी चीज़ें मिली जो एग्जाम में पूछी जाती हैं। यहाँ पर जो है धान की भूसी मिली, क्या क्या मिला? धान की भूसी मिली, धान की राइस हस्क जिसको बोलते हैं, धान की भूसी मिली। यहाँ पर जो है डोकयार्ड मिला, डोकयार्ड मिला, डोकयार्ड मिला। यहाँ पर क्या मिला? धान की फूसी मिली। यहाँ पर डोकयार्ड मिला। यहाँ पर जो है एक इंस्ट्रूमेंट मापने का जो है इंस्ट्रूमेंट मापने का यंत्र मिला, एक इंस्ट्रूमेंट मिला एंगल नापने का इंस्ट्रूमेंट मिला, एंगल नापने का इंस्ट्रूमेंट मिला, एंगल नापने का एक इंस्ट्रूमेंट मिला, ठीक है। राइस हस्क मिली, डोकयार्ड मिला, इंस्ट्रूमेंट मापने का एंगल मिला, और भी कई सारी चीज़ें जो हैं लोथल से मिली। और एक और साइट है गुजरात के अंदर जिसको हम बोलते हैं धोलावीरा। धोलावीरा भी एक साइट है, याद रखना, धोलावीरा, धोलावीरा भी एक इंपॉर्टेंट साइट है। धोलावीरा की बात करें, धोलावीरा की बात करें तो जेपी जोशी के द्वारा धोलावीरा खोजा गया, जेपी जोशी के द्वारा धोलावीरा खोजा गया, ठीक है, जेपी जोशी के द्वारा धोलावीरा खोजा गया। लूनी नदी के किनारे है धोलावीरा, लूनी नदी के किनारे है। और धोलावीरा में जो है कई सारे जो बेस्ट ड्रेनेज सिस्टम स्टेडियम में है धोलावीरा के अंदर, ठीक है। तो ये आप याद रखना लोथल के बारे में, धोलावीरा के बारे में, दोनों के दोनों गुजरात के अंदर है, दोनों गुजरात के अंदर है, ठीक है। आगे फिर हम बात करते हैं, आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि चोल वंश का संस्थापक कौन था? चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय था, करिकाल था, आदित्य था, राजराज था, या उपरोक्त में से कोई नहीं है, उपरोक्त में से सभी। एक से अधिक, जल्दी से बताओ चोल वंश का संस्थापक कौन था? जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर करें। चोल वंश का संस्थापक कौन था? प्रिया रा, रानी, राहुल राज, संजू। जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है भाई जल्दी से लाइक शेयर करें वीडियो को। चोल वंश का संस्थापक कौन था? देखो चोल वंश के की बा, बात करें तो चोल वंश बहुत पुराना वंश था भाई, चोल वंश, ठीक है। चोल वंश जो है आपका दूसरी तीसरी सदी में भी आपको चोल वंश नजर आता है और आठवीं नौवीं सदी दसवीं सदी तक आते आते भी आपको चोल वंश नजर आता है, ठीक है। लेकिन चोल वंश को प्रमुखता बाद में मिली थी, चलिए काफी पहले से रहा था लेकिन इसको प्रमुखता काफी लेट मिली, ठीक है। तो चोल वंश की अगर बात करें तो चोल वंश के जो संस्थापक है वो विजयालय को माना जाता है। चोल वंश के संस्थापक किसे माना जाता है? विजयालय को माना जाता है। विजयालय को चोल वंश के संस्थापक माना जाता है। चोल वंश की बात करें तो ये पहले पल्लवों के सामंत होते थे, ये पहले पल्लवों के सामंत होते थे। चोल जो हैं वो पल्लवों के सामंत होते थे, ठीक है। चोलों के इंपॉर्टेंट राजाओं के स्टूडेंट अगर हम बात करें तो चोलों के जो इंपॉर्टेंट राजा हैं वो आपके आपके जो चोलों के इंपॉर्टेंट राजा की बात करें तो प्रांतक फर्स्ट हैं, प्रांतक फर्स्ट, प्रांतक फर्स्ट इंपॉर्टेंट राजा। प्रांतक फर्स्ट के बाद एक इंपॉर्टेंट राजा है आपके, एक इंपॉर्टेंट राजा है आपके Raj Raj first, Raj Raj first important राजा, राज राज फर्स्ट एक इंपॉर्टेंट राजा है। फिर आपके राजेंद्र जो है एक इंपॉर्टेंट राजा है, राजेंद्र जो है एक इंपॉर्टेंट शासक रहे, राजेंद्र फर्स्ट इंपॉर्टेंट शासक रहे, ठीक है। तो इन्होंने धीरे धीरे पूरे दक्षिण पर कब्जा कर लिया, ठीक है। जैसे विजयालय की बात करें तो इसने इसने पांड्यों से पांड्यों से जो है मदुरई पर कब्जा कर लिया, ठीक है। इसने जो है पांड्यों पर हमला किया। प्रांतक फर्स्ट की बात करें, प्रांतक फर्स्ट ने जो है फिर से जो है पांड्यों पर हमला किया, ठीक है, प्रांतक फर्स्ट। लेकिन प्रांतक फर्स्ट जो खुद हार गया था, खुद जो है राष्ट्रकूटों से हार गया था। राज राज फर्स्ट की बात करें तो राज राज फर्स्ट ने आपका श्रीलंका पर जो है आक्रमण किया। राज राज फर्स्ट ने जो है कई सारे आक्रमण किए। इसने जो है आपका एक काफी भव्य मंदिर का निर्माण करवाया तंजोर के अंदर, ठीक है, बृहदेश्वर मंदिर जिसको आप बोलते हैं। राजेंद्र फर्स्ट की बात करें तो इसने एक इसने गंगा को पार किया, इसे गंगई कोंड चोलपुरम का निर्माण किया करवाया। गंगई कोंड चोलपुरम, गंगा को पार करने वाला और जीतने वाला। इसने पाल राजा को हरा दिया, ये दक्षिण ऊपर की तरफ बढ़ा, उत्तर की तरफ, और इसे गंगई कोंड चोलपुरम का निर्माण किया। गंगई कोंड चोलपुरम, इसने गंगा को पार किया और पाल राजा को हराया और इसने एक नया शहर बनवाया गंगई कोंड चोलपुरम। गंगई कोंड चोलपुरम नया शहर बनवाया, ये काफी इंपॉर्टेंट है। गंगई कोंड चोलपुरम, गंगई कोंड चोलपुरम का एक नाम से एक नया शहर बनवाया, गंगई कोंड चोलपुरम, ठीक है। तो विजयालय ने इसकी शुरुआत की, विजयालय ने इसकी शुरुआत की। चोलों की अगर बात करें, चोलों की बात करें तो चोलों के अंदर नाडु जो सिस्टम था, नाडु सिस्टम वो काफी इंपॉर्टेंस है। नाडु, इनका जो लोकल लेवल पे सरकार थी वो काफी इंपॉर्टेंट है, लोकल लेवल पे जो सरकार थी वो काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो नाडु सिस्टम होता था, लोकल लेवल पे नाडु सिस्टम होता था, और नाडु सिस्टम के बारे में हमको उत्तर मेरू अभिलेख से पता चलता है, उत्तर मेरू अभिलेख से हमको पता चलता है चोलों के बारे में। चोलों के बारे में एक और विशेषता थी कि इन्होंने जो Dravid school of temple architecture है उसको महानता दे दी, इसकी नींव डाली द्रविड़ स्कूल की, टेम्पल बनाने की जो द्रविड़ कला थी उसकी नींव डाली थी आपकी पल्लवों ने, लेकिन उसको महानता किसने दी? उसको महानता दी चोलों ने। चोलों, नटराज की मूर्ति इनके टाइम पे काफी फेमस थी, नटराज की मूर्ति। तो आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कहता है कि प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन थे? पहली जो बौद्ध काउंसिल हुई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? फर्स्ट बौद्ध काउंसिल के अध्यक्ष कौन थे? देखो बौद्ध काउंसिल की अगर हम बात करें तो बौद्ध काउंसिल जो है गौतम बुद्ध की डेथ के बाद जो गौतम बुद्ध ने उपदेश दिए थे उनको किताबों में डलवाने के लिए बौद्ध काउंसिल की गई थी, ठीक है। आपको बतानी है कि पहली बौद्ध काउंसिल के अध्यक्ष कौन थे। जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर करें भाई। पहली बौद्ध काउंसिल के अध्यक्ष कौन थे जल्दी से बताओ। देखो भाई, जब गौतम बुद्ध की डेथ हुई, गौतम बुद्ध की डेथ के बाद चार बौद्ध काउंसिल हुई थी। जब गौतम बुद्ध की डेथ हुई, गौतम बुद्ध की डेथ के बाद चार बौद्ध काउंसिल हुई थी, चार जो है काउंसिल हुई थी, चार संगतियां हुई थी। आपको याद रखना होता है कि कौन सी संगति कहां पर हुई थी, उसके अध्यक्ष कौन थे, ठीक है, ये आपको याद रखना पड़ता है, उसके राजा कौन थे। तो पहली बौद्ध काउंसिल को कैसे याद रखना है? पहली बौद्ध काउंसिल को याद रखना है राजा का शत्रु महान है। आपको याद रखना है राजा का शत्रु कैसा है, राजा का शत्रु महान है, राजा का शत्रु कैसा है, महान है, ठीक है। जो पहली बौद्ध काउंसिल थी, ये थी पहली बौद्ध काउंसिल, फर्स्ट बौद्ध काउंसिल। पहली बौद्ध काउंसिल कहां पर हुई थी? अगर आपसे पूछे कहां पर हुई थी तो आपको याद रखना है राजगृह के अंदर हुई थी। कहां पर हुई थी? राजगृह में पहली बौद्ध काउंसिल हुई थी। किस राजा के टाइम पर हुई थी? उस टाइम पर राजा कौन थे? राजा थे उस टाइम पे अजात शत्रु, उस टाइम पर राजा थे, अजात शत्रु उस टाइम पे राजा थे। और किसकी अध्यक्षता में हुई थी भाई? कौन अध्यक्ष थे? महान से बन गया महाकश्यप। महाकश्यप जो है इस काउंसिल के अध्यक्ष थे, महाकश्यप इस काउंसिल के अध्यक्ष थे। तो पहली बौद्ध काउंसिल राजा का शत्रु महान है, राजगृह में हुई, अजात शत्रु राजा थे और महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे। फिर हम बात करते हैं दूसरी बौद्ध काउंसिल के बारे में, ठीक है। दूसरी बौद्ध काउंसिल कैसे याद रखनी है? दूसरी बौद्ध काउंसिल याद रखनी है विषकाल है सबका, विष काल है सबका। देखो गौतम बुद्ध और महावीर जैन से हर एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है, मैं गारंटी देता हूं कि हर एग्जाम में क्वेश्चन अभी भी आएगा। विष काल है सबका, विष काल है सबका, ठीक है। तो दूसरी बौद्ध काउंसिल की अगर हम बात करें तो विष से बन गया, कहां पर हुई? वैशाली में हुई। कहां पर हुई? वैशाली में दूसरी बौद्ध काउंसिल हुई, वैशाली में, ठीक है। काल से बन गया, इसके जो है उस टाइम पर राजा कौन थे? उस टाइम पर राजा थे काल शेख, कला शेख जिसको आप कह सकते हैं, कला शेख उस टाइम पर राजा थे। और उस टाइम पे अध्यक्ष कौन थे इस काउंसिल के? जो अध्यक्ष थे वो थे सबा कमी। अध्यक्ष कौन थे? अध्यक्ष थे सबा कमी। सबा कमी जो है इस काउंसिल के अध्यक्ष थे, सबा कमी, सबा कमी। तो दूसरी बौद्ध काउंसिल की अगर बात करें तो विष काल है सबका। दूसरी जो बौद्ध संगति थी वैशाली में हुई, कलाश एक राजा थे और अध्यक्ष कौन थे? सबा कमी थे। अब हम आते हैं तीसरी बौद्ध काउंसिल पे। तीसरी बौद्ध काउंसिल कैसे याद रखनी है? तीसरी बौद्ध काउंसिल याद रखनी है आपको, पुत्र अशोक मोगली देख रहा है। आपको याद रखना है पुत्र अशोक मोगली देख रहा है, पुत्र अशोक मोगली देख रहा है। क्या देख रहा है? पुत्र अशोक मोगली देख रहा है, पुत्र अशोक मोगली देख रहा है। तो दूसरी बौद्ध काउंसिल की अगर हम बात करें तो दूसरी बौद्ध काउंसिल के टाइम पे जो है कहाँ पर हुई ये दूसरी बौद्ध काउंसिल? ये हुई पाटलिपुत्र के अंदर, पाटलिपुत्र के अंदर हुई, पाटलिपुत्र में। उस टाइम पे राजा कौन थे? उस टाइम पर राजा थे अशोक, अशोक उस टाइम पर राजा थे, ठीक है, मौर्य वंश के अशोक उस टाइम पर राजा थे। और ये किसकी अध्यक्षता में हुई? ये किसकी अध्यक्ष, इसके अध्यक्ष कौन थे? मोगाली पुत्तिस, मोगाली पुत्तिस इसके अध्यक्ष थे, मोगाली पुत्तिस इसके अध्यक्ष थे, ठीक है। तो ये तीसरी बौद्ध काउंसिल है। तीसरी बौद्ध काउंसिल में आपको याद रखना है पुत्र अशोक मोगली देख रहा है। फिर हम आते हैं चौथी बौद्ध काउंसिल में। चौथी बौद्ध काउंसिल कैसे याद रखनी है? आपको याद रखना है कुंडल कान में पहनो मित्र, आपको याद रखना है कुंडल कान में पहनो मित्र, कुंडल कान में पहनो मित्र, कुंडल कान में पहनो मित्र, आपको याद रखना है कुंडल कान में पहनो मित्र। फोर्थ बौद्ध काउंसिल की अगर हम बात करें तो चौथी बौद्ध काउंसिल कहां पर हुई? कश्मीर के कुंडल वन के अंदर हुई, कश्मीर के कुंडल वन के अंदर हुई। राजा इसके कनिष्क थे, इसके राजा कौन थे? इसके राजा कनिष्क थे। और इसके अध्यक्ष कौन थे? वासुमित्र इसके अध्यक्ष थे, वासुमित्र इसके अध्यक्ष थे, वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे। तो चार बौद्ध काउंसिल आपको याद रखनी है और यहां से क्वेश्चन एग्जाम में बनेगा ही बनेगा, और हर एग्जाम में बौद्ध धर्म से और जैन धर्म से क्वेश्चन बन रहा है। राजा का शत्रु महान है, पहली बौद्ध काउंसिल राजगृह में अजातशत्रु राजा थे और महाकश्यप की अध्यक्षता में हुई। दूसरी बौद्ध काउंसिल विषकाल है सबका, कहां पर हुई? वैशाली में, राजा थे कलाशेख और अध्यक्ष थे सभा कमी। तीसरी बौद्ध काउंसिल पुत्र अशोक मोगली देख रहा है, कहां पर? पाटलिपुत्र में, राजा थे अशोक, मोगाली पुत्तिस की अध्यक्षता में हुई। और चौथी बौद्ध काउंसिल कश्मीर के कुंडलवन में कनिष्क उस टाइम पर राजा थे और वासुमित्र की अध्यक्षता में हुई। तो ये आपको याद रखना है, ये आपको याद रखना है, कभी आप नहीं बोलोगे कि कौन सी बौद्ध काउंसिल कब हुई। तो पहली बौद्ध काउंसिल के अध्यक्ष थे आपके महाकश्यप, महाकश्यप पहली बौद्ध काउंसिल के अध्यक्ष थे।
आगे फिर हम बात करते हैं, आगे फिर हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या था, किर, किराता जूर्णीय पुस्तक किसने लिखी है? किराता जूर्णीय पुस्तक किसने लिखी है, जल्दी से बताओ। देखो मेरा मकसद ये नहीं है, जैसे ssc की तरह मैं आपको क्वेश्चन मार्क करवा दूं तो फायदा क्या होगा, कोई फायदा नहीं होगा, आपका टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। हमारा मकसद है कि क्वेश्चन, एक क्वेश्चन के जरिए आपके कम से कम पचास क्वेश्चन बने, ठीक है। एक क्वेश्चन अगर आप यहाँ पर कर रहे हो पाँच मिनट में तो पचास क्वेश्चन के बारे में आपको नॉलेज हो, तभी तो आपका एग्जाम क्लियर होगा, ठीक है। मेरा एग्जाम के पंद्रह बीस दिन बचे हैं तो ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाने का मकसद क्या है? अगर क्वेश्चन करवा दे तो एक ही क्वेश्चन बनेगा, उस क्वेश्चन के साथ इंफॉर्मेशन बताएं, वो एग्जाम ओरिएंटेड भी रहेगी और वहां से आपके पचास क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। पचास नहीं तो दस बारह तो बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। तो ये हमारा मकसद रहता है क्वेश्चन प्रैक्टिस करने का मकसद यही। अगर आप घर पे भी कर रहे हो, अगर क्वेश्चंस के जरिए अगर आप पढ़ रहे हो तो जब तक उसकी एक्सप्लेनेशन को नहीं पढ़ोगे तो फायदा नहीं है क्वेश्चन के जरिए प्रैक्टिस करने का, क्योंकि एक्सप्लेनेशन से ही हमको बाकी सारे जो क्वेश्चन बन सकते हैं उस एरिया के उनके बारे में पता चलता है। इसीलिए एग्जाम से पहले कहा जाता है कि आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि क्वेश्चन में हम एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ते हैं। जब हम थ्योरी उठाते हैं तो हम ऐसी चीज़ों पर ज़्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं जो एग्जाम में काफ़ी कम आती है, लेकिन क्वेश्चन जब हम करते हैं तो एग्जाम ओरिएंटेड हम पढ़ते हैं। एग्जाम से पहले क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको करनी चाहिए केवल जब पंद्रह बीस दिन बच जाते हैं। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किराता जूर्णीय पुस्तक किसने लिखी है? ये पुस्तक लिखी है भारवी के द्वारा, भारवी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई, याद रखना। इस पुस्तक में जैसे आपने देखा होगा ना, अर्जुन और भगवान शिव की लड़ाई होती है एक बार, अर्जुन और भगवान शिव की। अर्जुन जो है एक पहाड़ पर बैठ के मंत्र उच्चारण कर रहे होते हैं और भगवान शिव भेष बदल कर आते हैं। तो आपने महाभारत में देखा होगा अर्जुन और भगवान शिव की लड़ाई होती है, वही इस किताब में बताया गया है। भारवी ने किताब लिखी है, भारवी ने किताब लिखी है, देखिए भारवी ने ये किताब लिखी है। आगे फिर हम बात करते हैं कुतुब मीनार किसके द्वारा पूरा किया गया? कुतुब मीनार जो है वो किसके द्वारा पूरा किया गया आपको बताना है। ये क्वेश्चन भी सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी जो आपका कैंसिल हो गया था उसमें पूछा गया है। कुतुब मीनार किसके द्वारा पूरा गया? टूटू मिस के द्वारा, तुतमिस के द्वारा, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, उलूग खान के द्वारा, रजिया सुल्तान के द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक। कुतुब मीनार किसके द्वारा पूरा किया गया जल्दी से बताओ भाई। <clears throat> बताओ भाई कुतुब मीनार किसके द्वारा पूरा किया गया? देखो कुतुब मीनार की बात करें तो कुतुब मीनार को किसने बनाया था भाई? दिल्ली के अंदर आप सभी जानते हैं कुतुब मीनार, ये तो बताने की जरूरत नहीं है। कुतुब मीनार, कुतुब मीनार की शुरुआत की गई थी, कुतुब मीनार की शुरुआत की गई थी किसके द्वारा? कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया था भाई? कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की नींव डाली थी, गुलाम वंश को शुरुआत किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ये मोहम्मद गोरी का गुलाम था और मोहम्मद गोरी की जब डेथ हो गई तो बारह सौ छह में गद्दी पर बैठा, बारह सौ छह से लेकर बारह सौ दस तक, बारह सौ छह से लेकर 1206 से लेकर 1210 तक गद्दी पर बैठा। 1206 से 1210 तक गद्दी पर बैठा कुतुबुद्दीन ऐबक। क्यों बनवाया कुतुब मीनार इसने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने? इसने आपका जो है बख्तियार, इसके ने जो है आपका जो है बख्तियार काकी की याद में जो इसका इसका निर्माण करवाया कुतुब मीनार का। इसने केवल एक मंजिल बनवाई थी कुतुब मीनार की। कुतुब मीनार की जो अगली मंजिल है, कुतुब मीनार की अगली जो मंजिल है वो बनवाई, अगली दो मंजिल इल्तुतमिश ने बनवाई। इल्तुतमिश ने इसकी अगली दो मंजिल बनवाई इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार की। और इसको फिनिश किसने करवाया? कुतुब मीनार को जो फिनिश है वो करवाया आपका फिरोज शाह तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने। तो तो काकी की याद में कुतुब मीनार बनवाया कुतुबुद्दीन ऐबक ने। इल्तुतमिश ने दो मंजिल बनवाई, ठीक है। और फिरोज शाह फिरोज शाह ने फिरोज शाह ने किसे कितनी मंजिल बनवाई? आपका जो फिरोज शाह तुगलक था, फिरोज शाह तुगलक ने इसको कंप्लीट करवाया, फिरोज शाह तुगलक ने इसको कंप्लीट करवाया। तो याद रखना फिरोज शाह तुगलक ने इसको कंप्लीट करवाया कुतुबुद्दीन कुतुब मीनार को, ठीक है। इसके अलावा कुतुबुद्दीन ऐबक ने कई सारे निर्माण और करवाए थे, काफी कम समय तक गद्दी पर बैठा था। इसने अढ़ाई दिन का झोपड़े का निर्माण करवाया था। अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ पर है? अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर के अंदर है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ पर है? अजमेर के अंदर है। और इसने जैन मंदिर को तोड़कर एक मस्जिद बनवाई थी, कुवैत उल इस्लाम मस्जिद। कुतुब मीनार के पास ही अगर आप देखोगे तो इसने मस्जिद बनवाई थी, कुवैत उल इस्लाम मस्जिद, कुवैत उल इस्लाम मस्जिद, उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया था, मस्जिद का निर्माण करवाया था। और ये मस्जिद कहाँ पर है? कुतुब मीनार के पास ही है, कुवैत उल इस्लाम मस्जिद। जैन मंदिर को तोड़ के बनाया गया था, इसके पूरे प्रमाण है। आज भी जैन कहते हैं कि हमारी मंदिर को दोबारा बनवाया जाए, ठीक है। तो ये आप याद रखना। इसको जो है क्या आंसर होगा अब इसका? इसका आंसर जो है ना तो ये होगा, ना ये होगा, ना तीन होगा, ना ये होगा। तो इसका आंसर होगा आपका उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं इसका आंसर होगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। और कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश तो गुलाम वंश के हैं, और जो फिरोज शाह तुगलक है वो तुगलक वंश का से बिलोंग करता है। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कहता है विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? अगला क्वेश्चन कहता है कि विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? देवराय थे, कृष्ण देवराय थे, हरिहर बुक्का थे, वीर नरसिम्हा राय थे, उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? ये भी सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी में पूछा गया है, क्वेश्चन भी सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी में पूछा गया है। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? जल्दी से बताओ। जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया है जल्दी से भी जो भी आपके बीपीएससी के ग्रुप हैं उनमें वीडियो को जल्दी से शेयर करें। फेसबुक पर, टेलीग्राम पर, जो भी आपके ग्रुप हैं या जो भी आपके फ्रेंड हैं जो बीपीएससी की तैयारी करते हैं उनको जल्दी से वीडियो को शेयर करें।
यही हम हमारा जो है, हमारी गुरु दक्षिणा यही है भाई, इसी से हम खुश होते हैं, ठीक है। बाकी आ, किसी पैसे वैसे का मोह नहीं है थोड़ा भी, लेकिन ये अगर जो एक तो स्टूडेंट का प्यार हमको खींच के लाते, इसीलिए जो हम भी स्टूडेंट के प्यार में मेहनत करते हैं, ठीक है, अच्छा कंटेंट आपके लिए लाते हैं। और दूसरा हमारा है आप जो लाइक शेयर करते हैं, आपसे जो प्रोत्साहन हमको मिलता है उससे, ठीक है, तो ये हमारा हमा, हमारी गुरु दक्षिणा है। आगे फिर हम बात करते हैं विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे। तो विजयनगर साम्राज्य की अगर हम बात करें, विजयनगर साम्राज्य की अगर हम बात करें, विजयनगर साम्राज्य की अगर हम बात करें, विजयनगर साम्राज्य, तो ये साम्राज्य जो है, ये साम्राज्य मेडिवल हिस्ट्री के अंदर था, मध्यकालीन भारत का एक साम्राज्य है, मध्यकालीन भारत का एक साम्राज्य, मध्यकालीन भारत का एक साम्राज्य है। मध्यकालीन भारत में जब अलग अलग जगह मुस्लिम साम्राज्य फैले हुए थे, ठीक है, मुस्लिम मुगलों का जोर था, तो उस टाइम पे एक हिंदू साम्राज्य जो का झंडा जो है हमको दिखाई दे रहा था, और वो हिंदू साम्राज्य का झंडा था विजयनगर साम्राज्य का, ठीक है। और विजयनगर साम्राज्य के जो संस्थापक थे उनके साथ अच्छा नहीं हुआ था। विजयनगर के जो संस्थापक थे वो थे हरिहर और बुक्का, ये दो लड़के थे, हरिहर और बुक्का, हरिहर और बुक्का, हरिहर बुक्का। और स्टूडेंट क्या हुआ, मोहम्मद बिन तुगलक ने, जो आपके मोहम्मद बिन तुगलक थे, जिसको गलतियों का बादशाह कहा जाता है, मोहम्मद बिन तुगलक, जिसको फेलियर का बादशाह कहा जाता है, मोहम्मद बिन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने इनका धर्म परिवर्तन करवा दिया। मोहम्मद बिन तुगलक ने क्या कर दिया, इनका धर्म परिवर्तन करवा दिया, जबरदस्ती इनका धर्म परिवर्तन करवा दिया और इनको मुसलमान बना दिया मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा, ठीक है। इसके बाद भाई हरिहर बुक्का वापिस जो है इन, ये इन वापिस इन्होंने अपना धर्म कन्वर्ट करवाया, ठीक है। विद्यारण्य, जिसका नाम, एक व्यक्ति का नाम आता है विद्यारण्य, इन्होंने इसका धर्म कन्वर्ट करने में मदद की, वापस हिंदू बने। और उसके बाद ये पीछे मुड़ के इन्होंने नहीं देखा, हरिहर और बुक्का ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और विजयनगर साम्राज्य की नींव डाली। इन्होंने क्या किया, विजयनगर साम्राज्य की नींव डाली हरिहर और बुक्का ने। इस वंश के जो, ये वंश जो है आपका, इस वंश के अगर सबसे इंपॉर्टेंट राजा की बात करें तो कृष्ण देवराय इसके सबसे इंपॉर्टेंट राजा हैं, कृष्ण देवराय, कृष्ण देवराय इस वंश के इंपॉर्टेंट राजा कृष्ण देवराय, ठीक है। कृष्ण देवराय ने सबसे ज्यादा लड़ाई लड़ी है इस वंश के अंदर। कृष्ण देवराय ने जो है, कृष्ण देवराय ने इस बीजापुर को हराया। बीजापुर को हराने के बाद जो कृष्ण देवराय को यवन राज स्थापनाचारी कहा जाता है। क्या कहा जाता है कृष्ण देवराय को? यवन राज स्थापनाचारी, यवन राज स्थापनाचारी कहा जाता है इसको, कृष्ण देवराय को। इसके टाइम पे एक पुर्तगाली यात्री आया था डोमिंगो पायस, याद रखना इसके टाइम पे डोमिंगो पायस भारत आया था, डोमिंगो पायस जो है भारत आया था। कई सारे लेख भी लिखे कृष्ण देवराय ने। अमुक्त मालियेडा, अमुक्त मालियेडा एक लेख लिखा, एक जो किताब लिखा अमुक्त मालियेडा।
तो कई सारा काफी इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट राजा इस वंश का कृष्ण देवराय, कृष्ण देवराय। लेकिन जिस रफ्तार से ये वंश आगे बढ़ा, ठीक है, विजयनगर साम्राज्य है, विजयनगर साम्राज्य ढेर भी हो गया, ध्वस्त हो गया जो है कृष्ण देवराय के कुछ समय के बाद, ठीक है, सबने मिलकर विजयनगर साम्राज्य को जो है खंडर बना दिया, ठीक है। बैटल ऑफ राक्षस तंगड़ी, बैटल ऑफ तलीकोटा जिसको हम कहते हैं, उस टाइम पे विजयनगर साम्राज्य को कई सारे साम्राज्यों ने मिलकर जो है ध्वस्त कर दिया, ठीक है। तो हरिहर और बुक्का जो है विजयनगर साम्राज्य के, विजयनगर साम्राज्य के जो है संस्थापक थे। विजयनगर साम्राज्य की अगर हम बात करें तो हम्पी इसकी राजधानी थी, हम्पी। हम्पी जो है अभी फिलहाल एक UNESCO world heritage site Hampi, Hampi जो है इसकी राजधानी थी। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी जो है वो हम्पी थी, हम्पी थी। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कहते हैं कि सर थॉमस रो ने किस मुगल सम्राट के समय भारत आया था? सर थॉमस रो किस मुगल सम्राट के टाइम पे भारत आया था? जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है जल्दी से स्टूडेंट वीडियो को शेयर करें, जो भी आपके फ्रेंड हैं उनके पास भेजें जल्दी से वीडियो को, जो भी बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। तो बताएं भाई, सर थॉमस रो किस मुगल सम्राट के टाइम पे भारत आया था? देखो भाई, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है शुरुआत में इस ईस्ट इंडिया कंपनी को मर्चेंट एडवेंचर कहते थे। क्या कहते थे? मर्चेंट एडवेंचर कहते थे, मर्चेंट एडवेंचर, इसको मर्चेंट एडवेंचर कहते थे इस कंपनी को। और इस कंपनी को जो है इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर 1600 को जो है, 31 दिसंबर 1600 को इसको क्वीन एलिजाबेथ के द्वारा इनको जो है चार्टर मिला। इनको क्या मिल गया? चार्टर मिल गया। चार्टर मतलब भारत से व्यापार करने का अधिकार मिल गया, ठीक है। इसके बाद 1608 और 9 को, 1608 और 9 को जो है विलियम हॉकिंस, 1608 और 9 को विलियम हॉकिंस जो है, विलियम हॉकिंस, विलियम हॉकिंस किसके दरबार में आता है? विलियम हॉकिंस जो है जहांगीर के दरबार में आता है। विलियम हॉकिंस जहांगीर के दरबार में आता है। विलियम हॉकिंस जो है जहांगीर के दरबार में आता है, जहांगीर के दरबार में आता है और जहांगीर से सूरत में फैक्ट्री डालने की परमिशन लेता है। जहांगीर से आता है और के दरबार में आता है और जहांगीर से सूरत में फैक्ट्री डालने की परमिशन लेता है। शुरुआत में तो जहांगीर सूरत में फैक्ट्री डालने की परमिशन दे देता है, लेकिन बाद में जो स्टूडेंट क्या होता है, बाद में ये परमिशन पुर्तगालियों के दबाव में वापस ले ली जाती है। उसके बाद भाई स्टूडेंट, उसके बाद जो है इनका एक बैटल होता है, 1612 में एक युद्ध होता है। 1612 में जो है एक युद्ध होता है जिसे बैटल ऑफ सवाली कहते हैं। सवाली का युद्ध होता है, battle of Sawali, battle of Sawali होता है, battle of Sawali. Battle of Sawali कब होता है? बैटल ऑफ सवाली होता है किस किस के बीच में? अंग्रेजों के बीच में और पुर्तगालियों के बीच में। अंग्रेज कंपनी के बीच में और पुर्तगाली कंपनी के बीच में होता है बैटल ऑफ सवाली। और बैटल ऑफ सवाली के बाद जो है सूरत में फैक्ट्री डाली जाती है। सूरत में फैक्ट्री डाली जाती है। सूरत में फैक्ट्री कब डाली जाती है? 1613 में फैक्ट्री डाली जाती है। 1613 में, 1613 में सूरत में फैक्ट्री डाली जाती है। इसके बाद भाई पहली अगर दक्षिण फैक्ट्री की बात करें तो दक्षिण में पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में डाली जाती है। पहली दक्षिण फैक्ट्री की अगर बात करें तो पहली दक्षिण में फैक्ट्री मूसलीपट्टनम में डाली जाती है और मूसलीपट्टनम में दूसरी फैक्ट्री भी डाली जाती है। मूसलीपट्टनम में दूसरी और दक्षिण भारत की पहली फैक्ट्री मूसलीपट्टनम में डाली जाती है।
इसके बाद 1615 में थॉमस रो, याद रखना 1615 में थॉमस रो जो है जहांगीर के दरबार में आता है। थॉमस रो जहांगीर के दरबार में आता है, जहांगीर के दरबार में आते हैं और जहांगीर से कई सारी परमिशन लेता है। इसके बाद ये पीछे मुड़कर नहीं देखते, ईस्ट इंडिया कंपनी पीछे मुड़कर नहीं देखती, लगातार आगे बढ़ती है, लगातार ईस्ट इंडिया कंपनी आगे बढ़ती है। 1633 में मद्रास को लीज पर ले लेती है ईस्ट इंडिया कंपनी, 1633 में मद्रास को लीज पर ले लेती है, मद्रास को लीज पर ले लेती है और यहाँ पर फोर्ट बनाती है, किला बनाती है सेंट जॉर्ज, एक किला बनाती है सेंट जॉर्ज, लीज पर ले लेती है और यहाँ पर एक किला बनाती है सेंट जॉर्ज के नाम से, सेंट जॉर्ज के नाम से किला बनाती है। उसके बाद सोलह सौ सोलह सॉरी सोलह सौ उनतालीस में होता है ये, सोलह सौ तैंतीस नहीं सोलह सौ उनतालीस कर लो इसको, सोलह सौ उनतालीस, सोलह सौ उनतालीस और सोलह सौ तैंतीस में पूर्वी भारत में पहली पहली फैक्ट्री डालती है। सोलह सौ तैंतीस में पूर्वी भारत में पहली फैक्ट्री, पूर्वी भारत में पहली फैक्ट्री, पूर्वी भारत में पहली फैक्ट्री डालती है, फर्स्ट फैक्ट्री पूर्वी भारत में डालती है कंपनी 1633 में हरिहरपुर और बालासोर के अंदर। कहाँ पर डालती है? हरिहरपुर और बालासोर। कहाँ पर है हरिहरपुर और बालासोर? हरिहरपुर और बालासोर में पहली फैक्ट्री डालती है, बालासोर में पहली फैक्ट्री डालती है। हरिहरपुर और बालासोर ओडिशा के अंदर है, ओडिशा के अंदर है। इसके बाद भाई पीछे मुड़कर नहीं देखती ईस्ट इंडिया कंपनी। सोलह सौ इक्यावन के आते आते जो है ये पटना, ढाका, कासिम बाजार के अंदर फैक्ट्रियां डालती है। 1690 में तीन गांव की जमींदारी इसको मिल जाती है, कालीकाता, गोविंदपुर की जमींदारी इसको मिल जाती है। और यहाँ पर ये क्या करती है, यहाँ पर ये कलकत्ता शहर का निर्माण करती है और वहां पर फोर्ट विलियम किला का निर्माण किया जाता है। 1717 के आते आते ही उसको फारूक सिर का फरमान मिल जाता है और कंपनी लगातार आगे बढ़ती रहती है, कंपनी लगातार आगे बढ़ती रहती है। ठीक है, तो मर्चेंट एडवेंचर इस कंपनी का पुराना नाम था। इकतीस दिसंबर 1600 को चार्टर मिला। 1608 में जहांगीर दरबार में आया, सूरत में फैक्ट्री डालने की परमिशन डाली, लेकिन सूरत में पहले से पुर्तगालियों का दबदबा था। बैटल ऑफ सवाली हुआ अंग्रेज और पुर्तगालियों के बीच में। सूरत में 1613 में पहली फैक्ट्री डाली, दक्षिण में पहली फैक्ट्री मछलीपट्टनम में, पूर्वी भारत में पहली फैक्ट्री ओडिशा, हरिहरपुर और बालासोर में। 1615 में थॉमस रो जहांगीर के दरबार में आया, उनतालीस में मद्रास लीज पर लिया और यहाँ पर फोर्ट सेंट जॉर्ज का निर्माण किया। और इसके अलावा कलकत्ता शहर का इन्होंने निर्माण किया और 1717 में इनको फारूक सीर का एक फरमान मिला जो इनके लिए एक रामबाण साबित हुआ। ठीक है, तो क्लियर है। तो सोम थॉमस रो किस मुगल सम्राट के समय भारत आया था? थॉमस रो जो है स्टूडेंट याद रखना किसके टाइम पे भारत आया था? जहांगीर के टाइम पे भारत आया था, जहांगीर के टाइम पे भारत आया था थॉमस रो। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कहता है आइन अल अकबरी किसके द्वारा लिखा गया है? आइन अल अकब, आइन, आइन अकबरी, सॉरी आइन अकबरी जो है किसके द्वारा लिखा गया है? आइन अकबरी किसके द्वारा लिखा गया है? अब्दुल कादिर के द्वारा, अकबर के द्वारा, ख्वाजा निजामुद्दीन के द्वारा, अबुल फजल के द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं है, उपरोक्त में से सभी। आईने अकबरी किसके द्वारा लिखा गया? जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया है जल्दी से वीडियो को शेयर करे भाई।
जल्दी से बताओ, जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया जल्दी से वीडियो को शेयर करे। आईने अकबरी किसके द्वारा लिखा गया है? आईने अकबरी किसके द्वारा लिखा गया, कौन बताएगा? आईने अकबरी किसके द्वारा लिखा गया है? तो आईने अकबरी की स्टूडेंट अगर हम बात करें तो आईने अकबरी क्या है? अकबर की जीवनी है। आईने अकबरी क्या है? अकबर की जीवनी है। अकबर जो है पढ़ा लिखा नहीं था, अनपढ़ था अकबर। अकबर को समय नहीं मिला पढ़ने का, अकबर अनपढ़ था और अकबर को पढ़ने का समय नहीं मिला। बचपन से ही जीवन ऐसा था कि जहांगीर की ओ सॉरी हुमायूं की डेथ हो गई थी 1556 में, उस टाइम काफ़ी कम उम्र का था अकबर, और फिर जो इसके ऊपर काफ़ी सारी जिम्मेदारियां पड़ पड़ गई, पढ़ने का समय नहीं मिला। लेकिन ये जो है लिखना नहीं जानता था, ऐसा इसका मतलब ये नहीं कि अनपढ़ था, ये दूसरों लोगों से किताबें सुनता था, दूसरों से किताबें सुनता था, ठीक है। तो इसकी जीवनी, अकबर की जीवनी किसके द्वारा लिखी गई? अबुल फजल के द्वारा लिखी गई। अकबर की जीवनी अबुल फजल के द्वारा लिखी गई, अबुल फजल के द्वारा लिखी गई। अबुल फजल जो है अकबर के नौ रत्नों में से एक था, ठीक है। और अबुल फजल ने एक जो अकबर की जीवनी लिखी उसका नाम क्या है? उसका नाम क्या है? उसका नाम है आपका जो अकबरनामा, उसका नाम है अकबरनामा, अकबरनामा। और इस अकबरनामे का जो पार्ट है, एक पार्ट है, ये अकबरनामे के तीन पार्ट है और इनमें से एक पार्ट है जिसको आप आईने अकबरी कहते हो, इसकी जिसको आप आईने अकबरी कहते हो, आईने अकबरी, ठीक। तो आईने अकबरी और अकबरनामा किसने लिखी? अबुल फजल ने लिखी। ये वही अबुल फजल था जिसकी हत्या अकबर के बेटे ने करवा दी थी, ठीक है। ऐसा विद्वान दुनिया में कभी पैदा नहीं होगा। और इसकी हत्या किसने करवाई थी? जहांगीर ने, सलीम ने इसकी हत्या करवा दी थी। सलीम को लगता था कि अबुल फजल उसे गद्दी पर नहीं बैठना देखना चाहता, तो अबुल फजल की हत्या जहांगीर ने करवा दी थी। इसके अलावा और भी जो है कई सारे रतन थे अकबर के, ठीक है। मुल्ला दो प्याजा थे, तानसेन था, बीरबल था, ये सभी अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। और अगर हम आत्मकथाओं की बात करें तो बाबर ने अपनी आत्मकथा खुद लिखी थी, बाबरनामा, याद रखना। जो बाबर की आत्मकथा थी बाबरनामा, ये बाबर ने खुद लिखी थी, जिसको हम बोलते हैं बाबरनामा। बाबरनामा ये खुद लिखी थी बाबर ने, ये तुर्क भाषा में लिखी थी बाबर के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा हुमायूं की आत्मकथा हुमायूं की बहन ने लिखी थी। हुमायूं की आत्मकथा जो है हुमायूं नामा, क्या थी? हुमायूं नामा, हुमायूं नामा ये हुमायूं की बहन ने लिखी थी। ये किसने लिखी थी? गुलबदन बेगम ने, गुलबदन बेगम के द्वारा लिखी गई थी, गुलबदन बेगम के द्वारा लिखी गई थी। ये जो है बाबर ने खुद लिखी थी, बाबर ने खुद लिखी थी। इसके अलावा जहांगीर की आत्मकथा को बोलते हैं तुजुक ए जहांगीरी। जहांगीर की जो आत्मकथा है उसको बोलते हैं तुजुक ए जहांगीरी। जहांगीर की जो आत्मकथा थी उसको बोलते हैं तुजुक ए जहांगीरी। जहांगीर की जो आत्मकथा थी उसको हम क्या बोलते हैं? तुजुक ए जहांगीरी बोलते हैं, तुजुक ए जहांगीरी। तो तुजुक ए जहांगीरी किसके द्वारा लिखी गई? तुजुक ए जहांगीरी खुद जहांगीर के द्वारा लिखी गई, खुद जहांगीर के द्वारा लिखी गई तुजुक ए जहांगीरी, ठीक है। तो ये मुगल एम्पायर की आत्मकथाएं हैं। अकबर की अकबरनामा अबुल फजल के द्वारा, और बाबर की बाबरनामा बाबर ने खुद लिखी, हुमायूं की हुमायूं नामा इसकी बहन गुलबदन बेगम ने लिखी, और जहांगीर की तुजुक ए जहांगीरी जहांगीर ने खुद लिखी, जहांगीर ने खुद लिखी।
ठीक है, तो Abul Fazl is the right answer, Abul Fazl is the right answer. फिर अगला क्वेश्चन कहता है रैयतवारी प्रणाली सबसे पहले कहां पर लागू की गई? रैयतवारी प्रणाली सबसे पहले कहां पर लागू की गई? जल्दी से बताओ भाई, रैयतवारी प्रणाली सबसे पहले कहां पर लागू की गई, कौन बताएगा? रैयतवारी प्रणाली जो है सबसे पहले कहां पर लागू की गई, जल्दी से बताओ। रैयतवाड़ी प्रणाली सबसे पहले कहां पर लागू की गई, कौन बताएगा भाई, जल्दी से बताओ स्टूडेंट। ठीक है, मैंने पिछली क्लास में बताया था रैयतवाड़ी महालवाड़ी के बारे में। ठीक है, रैयतवाड़ी और महालवाड़ी के बारे में मैंने पिछली क्लास में बताया था। बताओ भाई, रैयतवाड़ी सबसे पहले कहाँ पर लगाई गई? देखो रैयतवाड़ी और महालवाड़ी दो प्रथाएं फेमस थी, एक थी रैयतवाड़ी और एक थी महालवाड़ी। ठीक है, दो जो है दो लगान से रिलेटेड प्रथा थी, रेवेन्यू सिस्टम था। एक थी आपकी रैयतवाड़ी, रैयतवाड़ी, रैयतवाड़ी और एक थी महालवाड़ी, रैयतवाड़ी और एक थी महालवाड़ी, महालवाड़ी। रैयतवाड़ी के स्टूडेंट अगर हम बात करें, रैयतवाड़ी की अगर हम बात करें तो रैयतवाड़ी जो है ये दक्षिण भारत के अंदर लगाई गई। रैयतवाड़ी के जो संस्थापक है वो थॉमस मुनरो को माना जाता है, थॉमस मुनरो को, थॉमस मुनरो ने इसको शुरुआत की रैयतवाड़ी की, मुनरो को, और 1820 में इसकी शुरुआत की गई थॉमस मुनरो के द्वारा। महालवाड़ी की अगर बात करें तो महालवाड़ी की शुरुआत किसके द्वारा की गई? मैकेंजे के द्वारा की गई, मैकेंजे के द्वारा इसकी शुरुआत की गई, मैकेंजे के द्वारा। कब की गई? 1822 में इसकी शुरुआत की गई। तो ये रिवेन्यू लेने का एक सिस्टम था, टैक्स लेने का सिस्टम था रैयतवाड़ी और महालवाड़ी। रैयतवाड़ी के अंदर क्या होता था? रैयतवाड़ी के अंदर डायरेक्ट किसानों से जो है रेंट लिया जाता था, लगान लिया जाता था, किसानों से डायरेक्ट लगान लिया जाता था और किसानों को जमीन का मालिक जो है माना जाता था रैयतवाड़ी सिस्टम के अंदर। ठीक है, तो डायरेक्ट किसानों से लिया जाता था, जो लगान होता था रैयतवाड़ी में डायरेक्ट किसानों से लिया जाता था, डायरेक्ट किसानों से लिया जाता था, डायरेक्ट किसान से। और इसमें जो आपका लगान जो होता था वो महाल से लिया जाता था, महाल, डायरेक्ट महाल से लिया जाता था। तो महाल कुछ भी हो सकता था, महाल गांव का एक मुखिया हो सकता था या गांव को रिप्रेजेंट करने वाला हो सकता था, गांव की एक एजेंसी हो सकती थी जो पूरे गांव के बेसिस पर जो है रेंट अदा करती थी, तो महाल से रेंट लिया जाता था। ये जो आपका हम बात करें रैयतवाड़ी की, अगर हम बात करें तो रैयतवाड़ी जो दक्षिण भारत के अंदर हमको देखने को मिलती है। जो थॉमस मुनरो थे इन्होंने सबसे पहले मद्रास में इसको लागू किया था, मद्रास और बॉम्बे में। तो दक्षिण भारत के अंदर हमको देखने को मिलती है, मद्रास, बॉम्बे और जो है आपका नॉर्थ ईस्ट के कुछ इलाकों में देखने को मिलती है। और जबकि आपकी महालवाड़ी जो है ये उत्तर भारत के अंदर हमको देखने को मिलती है, पंजाब वाले इलाकों में जो है ये आपकी लागू की गई थी महालवाड़ी। तो दो इंपॉर्टेंट जो हैं आपकी लगान लेने की प्रक्रियाएं थी। इसके अलावा अगर आपसे पूछें कि परमानेंट सेटलमेंट जो है अंग्रेज़ों के टाइम पे किसके टाइम पे शुरू की गई, तो परमानेंट सेटलमेंट जो है वो शुरू की गई थी लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम पे। परमानेंट सेटलमेंट जो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम पे शुरू की गई थी परमानेंट सेटलमेंट, ठीक है। 1793 में जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस। परमानेंट सेटलमेंट में क्या किया गया था? परमानेंट सेटलमेंट में जमींदारों को जमीन का मालिक बना दिया गया था। उनसे कहा गया था कि टाइम पे लगान दो, नहीं तो जमीन आपकी किसी और को बेच दी जाएगी, ठीक है। तो रैयतवाड़ी प्रथा सबसे पहले मद्रास में लागू की गई, मद्रास में सबसे पहले लागू की गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसके द्वारा प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के रूप में वर्णित किया गया है? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसके द्वारा, जल्दी से बताओ भाई, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को, अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसके द्वारा, किसके द्वारा प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के रूप में वर्णित किया गया? जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसके द्वारा जो है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के रूप में वर्णित किया गया? वीडी सावरकर के द्वारा, वीडी सावरकर के द्वारा। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की अगर हम बात करें, 1857 की क्रांति की अगर हम बात करें, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की अगर हम बात करें तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कब शुरू हुई भाई? इसकी जो, इसकी जो नींव डली वो काफ़ी पुरानी थी, लेकिन अगर हम, हम बात करें उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे ने विद्रोह किया। मंगल पांडे ने, कौन था मंगल पांडे? मंगल पांडे एक सैनिक था। मंगल पांडे ये बैरकपुर कलकत्ता के अंदर एक सैनिक था, बैरकपुर कलकत्ता के अंदर, बैरकपुर कलकत्ता के अंदर जो है ये सैनिक था, बैरकपुर कलकत्ता। और इसने उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह किया और इसको जो है फांसी दे दी गई, इसको फांसी दे दी गई आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। ये सारी डेट्स याद रखना, आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को इसको फांसी दे दी गई मंगल पांडे को। अब मंगल पांडे को जब फांसी दे दी गई तो इसके बाद पूरे भारत में डिसाइड किया गया कि इकतीस मई को आंदोलन शुरू करेंगे। पूरे भारत में डिसाइड किया गया कि इकतीस मई को जो है, इकतीस मई को हम पूरे देश में आंदोलन होगा, पूरे देश में एक साथ आंदोलन होगा। लेकिन पूरे देश में एक साथ आंदोलन शुरू नहीं होता है, आंदोलन पहले ही शुरू हो जाता है, आंदोलन पहले ही शुरू हो जाता है। दस मई अठारह सौ सत्तावन को, दस मई अठारह सौ सत्तावन को आपका मेरठ के अंदर आंदोलन शुरू हो जाता है। मेरठ के अंदर जो है काफ़ी पहले जो है आंदोलन की शुरुआत हो जाती है। आपका, आपका आप कह सकते हैं विद्रोह शुरू हो जाता है मेरठ के अंदर जो है विद्रोह शुरू हो जाता है, पहले ही शुरू हो जाता है मेरठ के अंदर विद्रोह। और ये मेरठ के सैनिक फिर दिल्ली आते हैं। दिल्ली में बहादुर शाह जफर को भारत का राजा घोषित किया जाता है, बहादुर शाह जफर को। और उसके बाद धीरे धीरे पूरे जो है पूरे देश में क्रांति फैल जाती है, ठीक है। अगर इस क्रांति की बात करें तो लखनऊ के अंदर बेगम हजरत महल क्रांति को लीड करती है। लखनऊ के अंदर बेगम हजरत महल, लखनऊ के अंदर बेगम हजरत महल, बेगम हजरत महल जो है, बेगम हजरत महल ये अवध के नवाब की बेवा थी, विधवा थी।
कानपुर के अंदर नाना साहेब, कानपुर के अंदर क्रांति को लीड करते हैं नाना साहेब। नाना साहेब कौन थे? नाना साहेब जो है साहेब जो है बा, पेशवा बाजीराव के दत्तक पुत्र थे, जिन पर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लगाया गया था डलहौजी के द्वारा। कानपुर में नाना साहिब। बिहार के अंदर जो है आपका वीर कुंवर सिंह, वीर कुंवर सिंह जो एक बड़े जमींदार थे बिहार के अंदर, वीर कुंवर सिंह 80 साल की उम्र थी, वीर कुंवर, ठीक है। बिहार के अलावा अगर हम बात करें, झांसी में रानी लक्ष्मीबाई क्रांति को लीड करती है। झांसी में रानी लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई क्रांति को लीड करती है, लक्ष्मीबाई क्रांति को लीड करती है, रानी लक्ष्मीबाई झांसी में क्रांति को लीड करती है। इलाहाबाद में लियाकत अली, इलाहाबाद में क्रांति को लीड करते हैं, इलाहाबाद में क्रांति को लीड करते हैं, लियाकत अली क्रांति को लीड करते हैं, लियाकत अली, लियाकत अली जो है इलाहाबाद में क्रांति को लीड करते हैं। फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला, फैजाबाद याद रखने, ये सभी एग्जाम में पूछे गए हैं। फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला, मौलवी अहमदुल्ला क्रांति को लीड करते हैं, मौलवी अहमदुल्ला क्रांति को लीड करते हैं, अहमदुल्ला फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला क्रांति को लीड करते हैं। और ये क्रांति धीरे धीरे पूरे देश के अंदर फैल जाती है, क्रांति धीरे धीरे पूरे देश के अंदर फैल जाती है। और इसका मेन जो कारण था क्रांति का, सैनिकों से शुरू हुआ था। सैनिकों ने एनफील्ड राइफल को यूज करने से मना कर दिया था, क्योंकि उनको लगता था उसके अंदर सूअर और गाय की चर्बी है, ठीक है। तो ये इसका मेन कारण था क्रांति शुरू होने का, सैनिकों से क्रांति शुरू हुई। और बाकी सभी जो है, सभी का मूड खराब था, राजाओं का, सभी अंग्रेजों से खफा थे और सब क्रांति के अंदर कूद पड़े, सब क्रांति के अंदर कूद पड़े, ठीक है। तो तो क्या हुआ भाई, दोबारा मैं बताता हूँ। उनतीस मार्च को मंगल पांडे ने सबसे पहले विद्रोह किया। आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दे दी। इकतीस मई को नाना साहेब ने डिसाइड किया पूरे देश में क्रांति करेंगे, लेकिन क्रांति पहले ही दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में शुरू हो जाती है, ठीक है। इसके अलावा लखनऊ में बेगम हजरत महल, कानपुर में नाना साहेब, बिहार में वीर कुंवर, झांसी में रानी लक्ष्मीबाई, इलाहाबाद में लियाकत अली और फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला ने क्रांति को लीड किया, मौलवी अहमदुल्ला ने क्रांति को लीड किया। फिर आगे हम बात करते हैं, आगे डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? ये क्वेश्चन देखो भाई, ये क्वेश्चन जो ना, ये क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जा रहा है, पता नहीं इस क्वेश्चन के साथ एग्जामिनर को क्या प्रेम है। ये क्वेश्चन जो ना सिक्सटी थर्ड बीपीएससी, हमने तीनों बीपीएससी के जो पेपर डिस्कस किया, तिरसठवें बीपीएससी में पूछा गया, इसके अलावा पैंसठवें बीपीएससी में पूछा गया और सड़सठ में पूछा गया, तीनों में पूछा गया है। अब ये पता नहीं अगली बार पूछेगा नहीं पूछेगा। इस क्वेश्चन से गहरा प्रेम है, इस क्वेश्चन से गहरा प्रेम है एग्जाम वालों को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, बताओ भाई, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? ठीक है, साइलेंट किलर, राहुल राज मिश्रा, श्रद्धा सुमन, जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया है जल्दी से भी शेयर करो। जो जो आपके ग्रुप है, जो भी स्टूडेंट बाकी बीपीएससी की तैयारी करते हैं उनके पास जल्दी से वीडियो को शेयर करें।
क्वेश्चन कहता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? देखो पहली महिला अध्यक्ष कौन थी भाई, आप सभी को पता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष, पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? पहली महिला अध्यक्ष जो है, पहली महिला अध्यक्ष थी सरोजनी नायडू। कौन थी भाई? सरोजनी नायडू थी, सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू थी। और सरोजनी नायडू जो है किस सेशन की अध्यक्ष रही थी? सरोजनी नायडू 1925 में अध्यक्ष रही, सॉरी एनी बेसेंट रही। सरोजनी नायडू तो पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी, एनी बेसेंट आप लिखेंगे, ठीक है। पहली महिला अध्यक्ष रही एनी बेसेंट रही, पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट, एनी बेसेंट रही, ठीक है। और सरोजिनी नायडू पहली भारतीय महिला अध्यक्ष रही एनी बेसेंट, एनी बेसेंट रही 1917 के कलकत्ता सेशन में, 1917 के कलकत्ता सेशन में, 1917 के कलकत्ता सेशन में रही, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे पूछे पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, अगर आपसे पूछे पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, अगर आपसे पूछे पहली भारतीय महिला अध्यक्ष पूछे, पहली भारतीय, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष पूछे, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष अगर आपसे पूछे तो पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन हो जाएगी? ये फिर हो जाएगी सरोजिनी नायडू, सरोजिनी नायडू, सरोजिनी नायडू हो जाएगी, सरोजिनी नायडू हो जाएगी। सरोजिनी नायडू कब अध्यक्ष रही? ये जो है आपके अध्यक्ष रही 1925 के कानपुर सेशन के अंदर, 1925 के कानपुर अधिवेशन के अंदर अध्यक्ष रही। इसके अलावा कई सारे क्वेश्चन और भी पूछते हैं। अगर एक क्वेश्चन पूछता है कि सबसे लंबे समय तक जो है अध्यक्ष रहे, अभी करंट में तो जो है सोनिया गांधी है, सबसे लंबे समय तक जो अध्यक्ष रही सोनिया गांधी है। और आज़ादी के टाइम पे जो है नज़दीक अगर आपसे पूछे तो मौलाना आज़ाद, ये जो है क्विट इंडिया मूवमेंट के आसपास काफ़ी लंबे समय तक जो है मौलाना आज़ाद अध्यक्ष रहे। पहले मुस्लिम अध्यक्ष पूछे कांग्रेस के तो मैंने पहले ही बताया था, पहले मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयबजी अठारह सौ सतासी के अंदर जो है मद्रास के सेशन में अध्यक्ष रहे, अठारह सौ सतासी में मद्रास के अध्यक्ष में अध्यक्ष रहे। पहले अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूल, ठीक है, अठारह सौ अट्ठासी के इलाहाबाद सेशन के अंदर अध्यक्ष रहे। कौन कभी भी अध्यक्ष नहीं रहे? तिलक कभी भी अध्यक्ष नहीं रहे। महात्मा गांधी 1924 के बेलगांव सेशन में अध्यक्ष रहे। तो ये जो है कुछ क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता कांग्रेस से रिलेटेड। एक क्वेश्चन पूछता कि आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? एक क्वेश्चन पूछता है आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष, कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? आजादी के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे भाई? आजादी के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे आपके, आपके आचार्य कृपलानी, जेपी कृपलानी, आचार्य जेपी कृपलानी, जे कृपलानी, आचार्य जे कृपलानी जो है ये आपके जो है आज़ादी के समय अध्यक्ष थे। आचार्य कृपलानी जो है ये आपके आज़ादी के समय अध्यक्ष थे। जब देश आज़ाद हुआ तो उस टाइम पे ये अध्यक्ष थे। तो कई सारे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, कम से कम आपके आपके 10-12 क्वेश्चन बनते हैं यहीं से कांग्रेस से।
ठीक है, तो आपकी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट। ठीक है, एनी बेसेंट के बारे में मैंने कल भी डिस्कस किया था कि एनी बेसेंट जो है अठारह सौ तिरानवे में भारत आई, ये थियोसोफिकल मूवमेंट से जुड़ी हुई थी, आयरलैंड से बिलोंग करती थी एनी बेसेंट। ठीक है, एनी बेसेंट ने अठारह सौ अट्ठानवे में आपका हिंदू सेंट्रल हिंदू कॉलेज बनवाया वाराणसी में। तो ये सब कुछ एनी बेसेंट के बारे में आपको याद रखना है। ठीक है, होम रूल लीग से जुड़ी, होम रूल लीग की स्थापना की थी भारत में एनी बेसेंट ने। फिर कहता बहिष्कृत भारत पत्रिका किसके द्वारा लिखी गई? बहिष्कृत भारत पत्रिका किसके द्वारा लिखी गई, जल्दी से बताओ। ये क्वेश्चन का आंसर कौन देगा? बहिष्कृत भारत पत्रिका किसके द्वारा लिखी गई, जल्दी से बताओ भाई। बहिष्कृत भारत पत्रिका किसके द्वारा लिखी गई, कौन बताएगा? बताओ भाई क्या आंसर होगा। बहिष्कृत भारत पत्रिका किसके द्वारा लिखी गई, बताओ भाई, बताओ भाई। बहिष्कृत भारत पत्रिका किसके द्वारा लिखी गई? बी आर अंबेडकर के द्वारा, बाबा बाबा साहेब अंबेडकर के द्वारा जो है बहिष्कृत भारत पत्रिका लिखी गई। देखो बाबा साहेब की अगर बात करें तो बाबा साहेब का जन्म जो मोह के अंदर हुआ था, मध्य प्रदेश का मोह जो है ना, जहां से आपकी आपकी जो है जहां से एक नदी निकलती है, कौन सी नदी निकलती है? मोह से, मैंने आपको बताई थी, बताओ। ठीक है, तो आपका बाबा साहेब ने ये पत्रिका लिखी और बाबा साहेब का जन्म मोह के अंदर हुआ था और इनकी जो जड़ें थी वो महाराष्ट्र से बिलोंग करती थी। जन्म हुआ था इनका मोह के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर, लेकिन ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे। इनका जो है, इनकी जड़ें कहाँ से थी? इनकी जड़ें जो है महाराष्ट्र के रत्नागिरी से इनकी जड़ें थी, रत्नागिरी से इनकी जड़ें थी, रत्नागिरी महाराष्ट्र से इनकी जड़ें थी। ठीक है, इन्होंने बहिष्कृत भारत पत्रिका की शुरुआत की और इसने बहिष्कृत हितकरणी सभा की भी शुरुआत की। याद रखना, बहिष्कृत हितकरणी सभा, बहिष्कृत भारत पत्रिका इन्होंने शुरुआत करी। इन्होंने जो है एक पार्टी बनाई, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, 1936 में। 1936 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी बनाई, 1936 में एक पार्टी बनाई इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, और 1936 में बनाई और 1937 में इसी पार्टी से इलेक्शन में खड़े हुए थे। 1937 में इसी पार्टी से जो है बाबा साहेब अंबेडकर जो है इलेक्शन में खड़े हुए थे। ठीक है, बाबा साहेब अंबेडकर ड्राफ्टिंग कमेटी की, जो संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी थी, उसके अध्यक्ष थे बाबा साहेब अंबेडकर। संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे, संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी की जो है अध्यक्ष थे बाबा साहेब अंबेडकर। ठीक है, 1936 में इन्होंने एक पार्टी बनाई थी, पार्टी का नाम क्या था भाई? Independent labour party, independent labour party बनाई थी, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी। और जो 1937 में इलेक्शन हुए थे, 1937 में जो इलेक्शन हुए थे वो इसी पार्टी से इलेक्शन में खड़े हुए थे। तो बॉम्बे से जो है ये इलेक्शन में खड़े थे, बॉम्बे से चुने गए थे, ये बॉम्बे से चुने गए थे, चुने गए थे 1937 में।
ठीक है, तो ये आप याद रखना, बाबा साहेब अंबेडकर के बारे में ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे बाबा साहेब अंबेडकर, ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे बाबा साहेब अंबेडकर। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कहता है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसके द्वारा की गई? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसके द्वारा की गई? सरदार सरदार सिंह जी राणा के द्वारा, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, जयप्रकाश नारायण के द्वारा, लक्ष्मी सहगल के द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक। ये सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया है। सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी में पूछा गया है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसके द्वारा की गई। जल्दी से बताओ, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसके द्वारा की गई, कौन बताएगा? जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया है जल्दी से भी वीडियो को शेयर करें। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसके द्वारा की गई बताओ भाई, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। सुभाष चंद्र बोस के द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई, सुभाष चंद्र बोस। देखो सुभाष चंद्र बोस की अगर हम बात करें, सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस, चंद्र बोस की बोस की हम बात करें तो सुभाष चंद्र बोस कहाँ से बिलोंग करते थे? बंगाल से बिलोंग करते थे सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। और एक सिविल सर्वेंट थे, सिविल सर्विस सर्विस में चार रैंक आया था भाई इनका। उस टाइम पे अंग्रेज कोशिश करते थे कि भारतीयों को तो लेना ही नहीं है, किसी भी तरीके से भारतीयों को मना कर दे, लेकिन सुभाष चंद्र बोस का तब भी चार चौथा रैंक आया था आईसीएस के अंदर, ठीक है। आईसीएस में फोर्थ रैंक आया इनका, इंडियन सिविल सर्विस में फोर्थ रैंक आया, ठीक है। और इन्होंने जो है इसको छोड़ दिया, आईसीएस को जो है इन्होंने इस्तीफा दे दिया। जब इनको पत, इनको जो है किसके कारण से इस्तीफा दिया था, जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो 1921 में इन्होंने इस्तीफा दे दिया, 1921 में इस्तीफा दे दिया। गांधी जी के साथ जुड़ गए, गांधी जी के साथ असहयोग आंदोलन में जो है भाग लिया। लेकिन जब गांधी जी ने धोखा दिया चोरा चोरी की घटना के अंदर, उनको लगा कि धोखा दिया महात्मा गांधी ने, तो उसके बाद जो है इन्होंने क्या किया, इन्होंने अहिंसा के रास्ते से जो मुंह मोड़ लिया, गांधी जी गांधीवादी जो राजनीति थी उससे मुंह मोड़ लिया। और उसके बाद इन्होंने जो है खुद जो है इन्होंने थोड़ा एक्सट्रीम रास्ता अपनाया। 1924 में इनको जेल में डाल दिया गया, उसके बाद फिर इनको जो है कुछ टाइम के बाद रिहा कर दिया गया। उसके बाद लगातार ये काम करते रहे। जब सी आर दास की डेथ हो गई बंगाल के अंदर, तो सबसे बड़े नेता जो बंगाल के थे वो सुभाष चंद्र बोस थे। सब सुभाष चंद्र बोस सबसे बड़े नेता थे, ठीक है। इन्होंने जो है सुभाष चंद्र बोस की अगर बात करें तो 1928 के अंदर जो इन्होंने इंडिपेंडेंस फॉर इंडियन लीग की स्थापना की, जवाहरलाल नेहरू के साथ में इंडिपेंडेंस फॉर इंडियन लीग की शुरुआत की, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस की बात करें तो इन्होंने जो है क्या किया, इंडिपेंडेंस फॉर इंडियन लीग की शुरुआत की, independence for Indian league, independence for Indian league की शुरुआत की।
इंडिपेंडेंस फॉर इंडियन लीग की शुरुआत कब की? इंडिपेंडेंस फॉर इंडियन लीग की शुरुआत 1928 में की जवाहरलाल नेहरू के साथ, ठीक है। ये एस सी बोस और जवाहरलाल नेहरू ने, एस सी बोस और जवाहरलाल नेहरू ने मिलकर जो है इंडिपेंडेंस फॉर इंडियन लीग की शुरुआत की, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें सुभाष चंद्र बोस की, तो सुभाष चंद्र बोस जो है दो बार जो है प्रेसिडेंट रहे। एक तो हरिपुरा के सेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, दो बार जो है कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, दो बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे सुभाष चंद्र बोस जो है, दो बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। एक बार तो रहे ये 1938 में, 1938 में हरिपुरा के सेशन में, हरिपुरा के सेशन में, हरिपुरा के सेशन में अध्यक्ष रहे 1938 में। हरिपुरा जो है, हरिपुरा के सेशन में अध्यक्ष रहे, हरिपुरा के सेशन में, और एक त्रिपुरी के अध्यक्ष में सेशन रहे 1938 में हरिपुरा, और उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी, उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी, त्रिपुरी के सेशन में जो है उन्नीस सौ उनतालीस में अध्यक्ष है। हरिपुरा और त्रिपुरी के सेशन में अध्यक्ष रहे। उन्नीस सौ उनतालीस में जब गांधी के एक व्यक्ति पीटाबाई सीतारमैया को इन्होंने हरा दिया, उन्नीस सौ उनतालीस में जब ये अध्यक्ष बन गए और इन्होंने पीटाबाई सीतारमैया को हराकर जब ये अध्यक्ष बने, तो गांधी ने कहा कि ये मेरी, ये जो है पीटाबाई की हार नहीं है, ये मेरी हार है, सुभाष ने मेरे को हराया। गांधी बोलते हैं कि सुभाष ने मेरे को हराया है। तो इसके बाद भाई सुभाष चंद्र बोस इस्तीफा दे देते हैं, कहते भी मैं कब कांग्रेस में रहूंगा ही नहीं, जो गांधी जी बापू अगर ऐसी बातें कह रहे हैं तो मैं कांग्रेस में नहीं रहूंगा। उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना करते हैं। उन्नीस सौ उनतालीस में नई पार्टी बनाते हैं, एक नई पार्टी बनाते हैं जिसको बोलते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना करते हैं, एक नई पार्टी बनाते हैं जिसको हम फॉरवर्ड ब्लॉक के नाम से जानते हैं। इसके बाद वही 1939 के अंदर आप सभी को पता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो जाता है, और उसके बाद जब अंग्रेजों को लगता है कि सुभाष कुछ ना कुछ गड़बड़ करेगा, तो अंग्रेज सुभाष चंद्र बोस को घर में कैद कर देते हैं और किसी तरीके से भेस वेस बना के छुप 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 के और सुभाष चंद्र बोस निकल जाते हैं, सीधा जर्मनी पहुंचते हैं अलग अलग देशों से होते हुए, हिटलर से मिलते हैं। और फिर उसके बाद जो है ये आपका जो है ये आपका जापान से यूँ से हाथ मिलाते हैं। सिंगापुर में 1943 के अंदर आज़ाद हिंद फौज का निर्माण किया जाता है। 1943 में, 1943 में आज़ाद हिंद फौज का निर्माण किया जाता है। और जो आज़ाद हिंद फौज थी ये भारतीय जो कैदी थे जो पकड़े थे अंग्रेजों के साथ, जो हमारे भारतीय सैनिक थे जो उनको कैदी बना दिया गया था, आज़ाद हिंद फौज उन्हीं को जो है लेकर शुरुआत की गई आज़ाद हिंद फौज की, ठीक है। उसके बाद वही ये कूच करते हैं, भारत की तरफ चढ़ाई करते हैं, अंडमान निकोबार को जीतते हैं, उसका नाम शहीद और स्वराज आइलैंड रखते हैं। लेकिन उसके बाद जैसे जैसे सेकंड वर्ल्ड वॉर का जो है ख़त्म होने को आता है, जब जापान पे हिरोशिमा और नागासाकी पे बम गिरता है, तो उसके बाद भाई इनको जो है इनकी इनका फिर कोई मकसद ही नहीं रहता, क्योंकि जापान ही नहीं रहा तो अब इनका क्या फ़ायदा, ठीक है। जिन्होंने इसको संरक्षण दिया था वही नहीं रहा, तो अब आज़ाद हिंद फौज क्या करेगी। तो उसके बाद आज़ाद हिंद फौज को डिसमेंटल कर दिया जाता है और फिर सुभाष चंद्र बोस का उसके बाद कोई लापता नहीं, बिल्कुल लापता है कि प्लेन कहाँ पर सुभाष चंद्र बोस का लैंड हुआ किसी को नहीं पता, क्रैश हुआ लैंड हुआ। तो ये भाई सुभाष चंद्र बोस की लाइफ है, ठीक है, सुभाष चंद्र की बोस की लाइफ है। आईसीएस की रैंक फोर्थ और 1921 में इस्तीफा, इंडिपेंडेंस फॉर इंडियन लीग की शुरुआत जवाहरलाल नेहरू के साथ में, दो बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, हरिपुरा के सेशन में और त्रिपुरी के सेशन में। जो गांधी के व्यक्ति को हरा दिया तो उसके बाद इस्तीफा दे दिया उन्नीस सौ उनतालीस में। फॉरवर्ड ब्लॉक नाम की नई पार्टी बनाई। उन्नीस सौ तैंतालीस में आज़ाद हिंद फौज का निर्माण किया। 1943 में आज़ाद हिंद फौज का निर्माण किया सुभाष चंद्र बोस ने। तो ये सुभाष चंद्र बोस की कहानी है, सुभाष चंद्र बोस की कहानी। तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा की गई, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा की गई। अगला क्वेश्चन कहता है कि अंतरिम सरकार के वित्त मंत्री कौन थे? जो अंतरिम सरकार बनाई गई थी, देखो क्या हुआ था कि जो अंग्रेज तो चले गए भाई, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद करके अंग्रेज चले गए, ठीक है। संविधान सभा बनी थी उन्नीस सौ छियालीस के अंदर, ठीक है। तो संविधान सभा तो उन्नीस सौ छियालीस में बन गई, सैंतालीस में अंग्रेज चले गए। अब इलेक्शन तो देश के अंदर तभी होगा जो संविधान बन जाएगा। अब जब तक संविधान नहीं बनता तब तक कौन देश को चलाएगा? एक सरकार तो होनी चाहिए जो देश को चलाएगी, इसीलिए अंतरिम सरकार बनाएगी। संविधान सभा के मेंबर ने ही से ही जो एक सरकार का गठन किया गया, जिसके प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया, ठीक है। तो अंतरिम सरकार के जो है वित्त मंत्री कौन थे आपको बताना है। देखो नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा की फर्स्ट बैठक हुई थी, संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को याद रखना, ग्यारह दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स को, ठीक है, आपका राजेंद्र प्रसाद जो है, राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। राजेंद्र प्रसाद जो है संविधान सभा के अध्यक्ष बने थे, राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बने थे। तेरह दिसंबर, ये डेट याद रखना, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को जो है जवाहरलाल नेहरू जो है ने उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था, उद्देश्य ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पेश किया था, प्रस्ताव पेश किया था, ये आप याद रखना। इसके अलावा जो है संविधान को बनने में दो साल लगे थे, दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन संविधान को बनने में लगे थे, दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन संविधान को बनने में लगे थे। इसके अलावा चौंसठ लाख रुपए का खर्चा आया था, ठीक है। और संविधान के अंदर से एक सरकार बनाई थी जिसे आंतरिक अंतरिम सरकार कहा जाता है, जिसे अंतरिम सरकार कहा जाता है। इसके वित्त मंत्री कौन थे? लियाकत अली खान इसके वित्त मंत्री थे, ठीक है। इसके जो है इसके जो है डिफेंस मिनिस्टर कौन थे? इस पार्टी के जो है जो आपके रक्षा मंत्री कौन थे? सरदार बल, आपका जो है रक्षा मंत्री बलदेव सिंह थे, बलदेव सिंह, जिसके अंदर बल है ना वही रक्षा मंत्री बनेगा। तो बलदेव सिंह जो इस सरकार के, बलदेव सिंह इस सरकार के रक्षा मंत्री थे। इस सरकार के जो है आपकी स्वास्थ्य मंत्री कौन थी? स्वास्थ्य मंत्री जिसके पास अमृत है वही स्वास्थ्य मंत्री बनेगा, राजकुमारी अमृत कौर। राजकुमारी अमृत कौर जो है स्वास्थ्य मंत्री थी, राजकुमारी अमृत कौर, अमृत कौर जो है स्वास्थ्य मंत्री थी। प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। इसके अलावा जो है गृह मंत्री जो है आपके आपके जो है सरदार पटेल थे। इसके अलावा हम बात करें अगर कॉमर्स मिनिस्टर की बात करें तो कॉमर्स मिनिस्टर कौन थे? कॉमर्स मिनिस्टर जो है सी एच भाभा थे। सी एच भाभा जो है कॉमर्स मिनिस्टर थे, C H Bhabha commerce minister थे। वित्त मंत्री लियाकत अली खान थे, वित्त मंत्री लियाकत अली खान थे, ठीक है। तो इन्हीं में से एक सरकार का गठन किया गया था, अंतरिम सरकार जिसको हम कहते हैं, इंटरिम गवर्नमेंट जिसको हम कहते हैं।
फिर कह, कहता है कि 1855 ईस्वी के संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया, जल्दी से बताओ। 1855 के 1855 के जो 1855 में संथाल विद्रोह हुआ था उसका नेतृत्व किसने किया? 1855 में जो संथाल विद्रोह हुआ था उसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया, जल्दी से बताओ। बताओ भाई 1855 में जो संथाल विद्रोह हुआ था उसका नेतृत्व किसने किया, बताओ भाई, बताओ किसने किया? संथाल जो विद्रोह हुआ था 1855 में उसका नेतृत्व किसने किया? किसने किया? सिद्धू और कान्हू ने किया। सिद्धू और कान्हू ने किया इसका नेतृत्व। देखो संथाल विद्रोह क्या था? विद्रोह था राजमहल की पहाड़ी पर जो है संथाली लोग रहते थे। ये भारत का सबसे बड़ा ट्राइब ग्रुप है संथाली। तो राजमहल की पहाड़ी पर रहते थे। पहले राजमहल की पहाड़ियां, ये जो इलाका है बिहार के अंडर आता था, अभी झारखंड और आपका जो है पश्चिम बंगाल उड़ीसा के आसपास ये इलाका आता है। तो राजमहल की पहाड़ी पर जो है कौन रहते थे? राजमहल की पहाड़ी के पास जो है संथाली लोग रहते थे, राजमहल हिल्स के नज़दीक में। और इसके अलावा जो है ये संथाली लोग जो है, ये स्टूडेंट पहले तो जो है आप आपको पता ही कि जो ट्राइब जो होते हैं वो आपकी जो है आपकी झूम की खेती करते हैं। कभी इधर खेती कर लेते, फिर उसको जला देते इलाके को, उसको जलाते खेती करते और फिर दूसरे इलाके में चले जाते। तो बर्निंग आपका जो है कल्टीवेशन आप कह सकते हैं, झूम की खेती आप कह सकते करते हैं। और धीरे धीरे इन्होंने क्या किया, अंग्रेजों के दबाव में इन्होंने इन्होंने जो है एग्रीकल्चर शुरू कर दिया, ठीक है, क्योंकि प्लासी का युद्ध हो चुका था, बक्सर का युद्ध हो चुका था और बंगाल का इलाका, बिहार उड़ीसा का इलाका अंग्रेजों के कब्जे में आ चुका था। तो इन्होंने एग्रीकल्चर शुरू कर दिया, ठीक है। और इनको क्या बना दिया, इनको एक तरह का जो है एग्रीकल्चर तो जमींदारों को दे दिया, जमीन जमींदारों को दे दी अंग्रेजों ने, ठीक है। और ये क्या बन गए, ये जो है एक आप कह सकते हैं एक मजदूर के रूप में बन गए। जो ट्राइब थे जिनकी जमीनें थी वो एक मजदूर बन गए और जमीनें किसके पास चलेगी, जमींदारों के पास चलेगी। धीरे धीरे इनका शोषण होने लगा, ठीक है। इनको कर्जे पे रुपया दिया जाने लगा, ठीक है। फिर कर्जे पे रुपया नहीं देते थे, इनको गुलामी करवाते थे, इनसे जबरदस्ती काम करवाते थे बिना पैसे के। वो इनका इतना शोषण किया गया कि 1855 के अंदर 1855 के अंदर जो है 1855 के अंदर 10,000 संथालियों ने एक साथ विद्रोह कर दिया। 10,000 संथालियों ने जो है विद्रोह कर दिया, 10,000 संथालियों ने विद्रोह कर दिया। और इस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया, इस विद्रोह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया, इस विद्रोह का नेतृत्व जो है, इस विद्रोह का नेतृत्व किया गया सिंधु और कान्हू के द्वारा। सिंधु और कान्हू के द्वारा इस विद्रोह का नेतृत्व किया गया। लेकिन जिस रफ्तार से विद्रोह बढ़ा हुआ था उसी रफ्तार से विद्रोह खत्म भी हो गया।
अंग्रेजों ने बड़ी बुरी तरीके से विद्रोह का नाश किया। हमारे जो ट्राइब थे, कबीले थे, ये तीर मार रहे थे और अंग्रेजों के पास तो गोली होती थी। अंग्रेजों ने पंद्रह हजार संथालियों को मार डाला भाई, पंद्रह हजार संथालियों को अंग्रेजों ने मार डाला, ठीक है। और अंग्रेजों के पास जो है बड़े आधुनिक हथियार थे और ये बेचारे तीर से अंग्रेजों के साथ लड़ते रहे। तो संथाली विद्रोह काफी बड़ा विद्रोह अठारह सौ पचपन के अंदर हुआ था और क्रांति से पहले का, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले का सबसे इंपॉर्टेंट विद्रोह है संथाली विद्रोह, अठारह सौ पचपन में हुआ था। गुड मॉर्निंग भी सभी को गुड मॉर्निंग। जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया जल्दी से लाइक शेयर करें। क्लास आपकी आठ से दस रहेगी, आठ से दस आपकी क्लास रहेगी। जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर करें। आठ से दस आपकी क्लास रहेगी। क्वेश्चन कहता है कि गांधी जी को चंपारण आने के लिए किसने आमंत्रित किया था? क्वेश्चन कहता है कि गांधी जी को चंपारण आने के लिए किसने आमंत्रित किया था? राजकुमार शुक्ला ने, राजेंद्र प्रसाद ने, जयप्रकाश नारायण ने, कृष्ण सहाय ने, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। गांधी जी को चंपारण आने के लिए किसके द्वारा इनवाइट किया गया? जल्दी से बताओ, गांधी जी को चंपारण आने के लिए किसके द्वारा इनवाइट किया गया? बताओ भाई, गांधी जी को चंपारण आने के लिए किसके द्वारा आमंत्रित किया गया? देखो गांधी जी ने जो है ना, गांधी जी इंटेलिजेंट आदमी थे। जो इंटेलिजेंट आदमी होता है ना वो शुरुआत में प्ले बॉल नहीं खेलता। इंटेलिजेंट आदमी हमेशा कहता है भैया पहले तीन ट्राई लूंगा, तीन ट्राई लूंगा फिर प्ले बॉल खेलूंगा, क्योंकि पता होता है भाई प्ले पे आउट हो गया तो फिर कोई फायदा नहीं, फिर एक बॉल भी एक ही बॉल मिलेगी। पहले तीन ट्राई खेलते हैं फिर प्ले बॉल खेलते हैं। तो गांधी जी ने पहले प्ले बॉल नहीं खेली, गांधी जी ने तीन ट्राई खेली। ये तीन ट्राई थी चंपारण के अंदर, अहमदाबाद के अंदर और खेड़ा के अंदर। तो गांधी जी के द्वारा तीन ट्राई बॉल खेली जाती है प्ले बॉल खेलने से पहले गांधी जी के द्वारा, महात्मा गांधी। पहली जो है जो बॉल खेलते हैं वो उन्नीस सौ सत्रह में खेलते हैं। उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण का सत्याग्रह, चंपारण बिहार के अंदर चंपारण सत्याग्रह, ठीक है, चंपारण सत्याग्रह। चंपारण की अगर बात करें तो चंपारण जो है ये आपका बिहार में और नेपाल के बिल्कुल बॉर्डर वाला डिस्ट्रिक्ट है। चंपारण बिल्कुल बॉर्डर पर लगता है चंपारण डिस्ट्रिक्ट जो है। जो कई बार जो है ना एक हमारे एक जानकार थे, उनकी वाइफ ने इनकी वाइफ ने डेली कहती थी, हर महीने कहती थी हमें फॉरेन टूर पर कब लेके जाओगे, हमारा सपना है फॉरेन टूर पे जाने का। बेचारी कई साल से कह रही थी, तो उसके हस्बैंड ने क्या किया, उसको नेपाल ले गया। नेपाल ले जाके बोला देख तेरा सपना पूरा हो गया, आज के बाद कभी मत कहना कि फॉरेन टूर मरवाओ, ठीक है। तो चंपारण बिल्कुल बॉर्डर पे है, बिल्कुल बॉर्डर पे है नेपाल के। तो उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण सत्याग्रह हुआ। अब चंपारण सत्याग्रह से पहले का जो है क्या भूमिका है, तीन काठिया सिस्टम होता था, यानी तीन बटा बीस भूमि पर जो है आपका नील की खेती अवश्य करनी होती थी, नील की खेती अवश्य करनी होती थी। तीन बटा बीस भूमि पर तीन काठिया सिस्टम इसको बोलते थे, तीन काठिया सिस्टम, तीन काठिया सिस्टम होता था।
ठीक है, तीन काठिया सिस्टम होता था। अब भाई नील की खेती चलो कर लेंगे तीन बटा बीस पर, लेकिन क्या होता था कि अंग्रेजों ने जो है जो है पैसे भी अंग्रेज जो है बहुत कम देते, कई बार देते ही नहीं थे, क्योंकि अब नील की जो है डिमांड मार्केट में कम हो गई थी। अब मार्केट में जो सिंथेटिक डाई आ गई थी तो नील की डिमांड कम थी, तो मुंह मांगी जो है कीमत पर इनको बेचना पड़ता था नील को, और अवश्य उगाना पड़ता था। तो इससे किसान परेशान हो गए थे। तो राजकुमार शुक्ला के द्वारा इनको इन्वाइट किया गया, गांधी जी को राजकुमार शुक्ला के द्वारा इन्वाइट किया गया। गांधी जी गांधी जी के पास के साथ कई सारे व्यक्ति थे, राजेंद्र प्रसाद गांधी जी के साथ इस टाइम पे, ठीक है, गोरख प्रसाद गांधी जी के साथ थे, आचार्य कृपलानी जो है गांधी जी के साथ थे। कई बार एग्जाम में पूछता है कि कौन कौन गांधी जी के साथ थे, राजेंद्र प्रसाद भी थे, गोरख प्रसाद भी थे, आचार्य कृपलानी भी थे, और भी कई सारे लोग थे। गांधी जी आते हैं और गांधी जी जो है एक जो है सत्याग्रह करते हैं, सत्याग्रह करते हैं। और इसके बाद जो है, इसके बाद अंग्रेज और गांधी जी के बीच जो है कंप्रोमाइज होता है और इनको कुछ जो है इनको रिबेट कुछ दे दिया जाता है किसानों को। उसके बाद 1918 के अंदर जो है, 1918 के अंदर जो है अहमदाबाद के अंदर अहमदाबाद मिल स्ट्राइक होती है। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक के अंदर महात्मा गांधी अहमदाबाद मिल स्ट्राइक के अंदर पहुंचते हैं। अहमदाबाद जो मिल स्ट्राइक हुई थी उसके अंदर पहुंचते हैं। यहाँ पर जो है क्या हुआ था, प्लेग बोनस बंद कर दिया था कि जो जो वर्कर को प्लेग बोनस दिया जाता था वो बंद कर दिया था, उसके कारण वर्कर परेशान थे। तो गांधी जी जो है यहाँ पर सबसे पहली बार भूख हड़ताल करते हैं। तो अगर पूछते हैं कि गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल कहाँ पर करी, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक के दौरान पहली बार भूख हड़ताल की। ये तीसरी ट्राई बॉल जो खेड़ा आंदोलन में करते हैं, 1918 में खेड़ा आंदोलन होता है, खेड़ा आंदोलन। तीसरी ट्राई बॉल खेलते हैं खेड़ा आंदोलन के अंदर, खेड़ा आंदोलन के अंदर तीसरी ट्राई बॉल खेलते हैं खेड़ा आंदोलन में, ठीक है। खेड़ा गुजरात के अंदर है। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में जो गांधी जी की जो साथ थी वो अनसुईया साराभाई थी। और 1918 में खेड़ा में जो है आपका पटेल एक इंपॉर्टेंट सरदार पटेल जो इनके साथ मौजूद थे खेड़ा के अंदर। तो खेड़ा में जो है खेड़ा आंदोलन करते हैं 1918 के अंदर, खेड़ा आंदोलन करते हैं, ठीक है। खेड़ा में क्या हुआ था, खरीफ की फसल खराब हो गई थी और इसके बाद लगान कम नहीं हो रहा था किसानों का, तो इसलिए खेड़ा में आंदोलन करते हैं गांधी जी। तो ये गांधी जी के तीन ट्राई बॉल हैं प्ले बॉल से खेल, खेलने से पहले, चंपारण, नील की खेती, अहमदाबाद और खेड़ा। फिर प्ले बॉल कौन है, महात्मा गांधी की प्ले बॉल है महात्मा गांधी की रोलेट एक्ट सत्याग्रह, ठीक है। रोलेट एक्ट सत्याग्रह में जो है एक प्ले बॉल है गांधी जी की, जो सक्सेस नहीं हो पाता, फेल हो जाता है। यहाँ से महात्मा गांधी सीखते हैं, प्ले बॉल से सीखते हैं। प्ले बॉल जो है साइड में हो, हो चली जाती है, बैट से टच नहीं होती। और फिर जो छक्का किस बॉल पे मारते हैं, आपका नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस सौ जो है उन्नीस सौ बीस बाईस के बीच में जो असहयोग आंदोलन हुआ था उसके अंदर जो है छक्का मारते गांधी जी, ठीक है।
आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति किसे हुई थी? किसे बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हुई? महावीर जो है स्वामी को, गौतम बुद्ध को, सीमांधर स्वामी को, पार्श्वनाथ स्वामी को, या उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से सभी। बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति किसको हुई? जल्दी से बताओ भाई, जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर करें। बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति किसे हुई? जल्दी से बताओ। बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति किसे हुई? जल्दी से बताओ। बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति किस किसे हुई? महावीर स्वामी को, गौतम बुद्ध को, सीमांधर स्वामी को, पार्श्वनाथ स्वामी को, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से सभी। किसे बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हुई? देखो भाई, गौतम बुद्ध की अगर बात करें तो गौतम बुद्ध से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। गौतम बुद्ध से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। गौतम बुद्ध से रिलेटेड, गौतम बुद्ध से रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ? गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ भाई? गौतम बुद्ध के जन्म की अगर बात करें तो जन्म हुआ, गौतम बुद्ध का जन्म हुआ कहाँ पर? आपका लुम्बिनी के अंदर, नेपाल के लुम्बिनी के अंदर गौतम बुद्ध का जन्म हुआ। नेपाल के लुम्बिनी के अंदर गौतम बुद्ध का जन्म हुआ। गौतम बुद्ध के पिता का नाम कई बार पूछता है, तो पिता का नाम क्या था? पिता का नाम शुद्धोधन था। गौतम बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन था। ठीक है, गौतम बुद्ध की माता का नाम माया था। माता का नाम क्या था? माया था। इनको पाला किसने था? इनको पाला था प्रजापति गौतमी ने इनको पाला था। इनकी माता की डेथ हो गई थी काफी कम उम्र में। प्रजापति गौतमी के द्वारा इनको पाला गया था। प्रजापति गौतमी ने इनको पाला था गौतम बुद्ध को। ठीक है, गौतम बुद्ध की बात करें तो गौतम बुद्ध की जो है वाइफ का नाम जो है यशोधरा था। वाइफ का नाम क्या था? यशोधरा था। यशोधरा इनकी वाइफ का नाम था। यशोधरा इनकी वाइफ का नाम था। इनके बेटे का नाम राहुल था। इनके बेटे का नाम भी एग्जाम में पूछता है क्या था? राहुल था। ठीक है, इनके घोड़े का नाम कंटक था। इनके घोड़े का नाम क्या था? कंटक था। इनके घोड़े का नाम क्या था? कंटक था। इनके सारथी का नाम छन्न था। इनके सारथी का नाम क्या था? इनके सारथी का नाम छन्न था। इनके सारथी का नाम छन्न था। तो ये सब एग्जाम में पूछता है। और ये याद रखना, इन्होंने 28 साल की उम्र में घर छोड़ दिया और इनको उसके बाद जो है ज्ञान की प्राप्ति होती है। ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर होती है? ज्ञान की प्राप्ति जो है, ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर होती है? ज्ञान की प्राप्ति, इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है बोध गया के अंदर। बोध गया में इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। बोध गया में इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। ये क्यों घर छोड़ा था? इनको जो है एक बूढ़ा व्यक्ति, एक बीमार व्यक्ति, एक साधु, एक मृत व्यक्ति दिखाई दिया। इनका इनका दिमाग पलट गया कि ये सब कुछ क्या है, जीवन क्या है। उसके बाद इन्होंने घर छोड़ दिया, अलग अलग गुरुओं के पास गए और फिर उसके बाद जो है इनको पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान की प्राप्ति होती है। इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है बोध गया में। तो ज्ञान की प्राप्ति कहाँ होती है? ज्ञान की प्राप्ति होती है बोध गया में। ज्ञान की प्राप्ति जो है बोध गया में होती है। बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति होती है बोध गया में। और बोध गया में किस पेड़ के नीचे? पीपल के पेड़ के नीचे। पेड़ क्या था? पीपल का पेड़ था।
पेड़ था पीपल का, और नदी कौन सी बह रही थी? पीपल का पेड़ था, और नदी कौन सी बह रही थी? निरंजना नदी बह रही थी। बोध गया में निरंजना नदी के किनारे किनारे निरंजना नदी के किनारे, निरंजना नदी के किनारे पीपल के पेड़ के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है, ठीक है। और उसके बाद जो है ज्ञान बांटते हैं, सारनाथ में पहला भाषण देते हैं, याद रखना, पहला जो है भाषण देते सारनाथ में। पहला भाषण कहाँ देते हैं? पहला भाषण देते हैं सारनाथ में, पहला भाषण देते हैं सारनाथ में, पहला भाषण देते हैं, ठीक है। और जो पहला भाषण देते हैं तो उसको कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन। जब पहला भाषण देते हैं तो उसको कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन। और उसके बाद जो है कुशीनगर में इनकी डेथ हो जाती है। गौतम बुद्ध की डेथ कहाँ पर हो जाती है? कुशीनगर में इनकी डेथ हो जाती है, इनकी डेथ हो जाती है कुशीनगर के अंदर, कुशीनगर के अंदर इनकी डेथ हो जाती है, कुशीनगर में इनकी डेथ हो जाती है। पहला भाषण सारनाथ में देते हैं और कुशीनगर में इनकी डेथ हो जाती है। इनके जीवन पर जो है अलग अलग जो है इनके जीवन के सिंबल हैं। जब इनका जन्म होता है तो उसका सिंबल है बुल और लोटस। जब ये घर को छोड़ते हैं उसको बोलते हैं महाभिनिष्क्रमण, महाभिनिष्क्रमण। और उसका जो सिंबल है चक्र, उसका उसका सिंबल है सॉरी, जो घर को छोड़ते हैं उसका सिंबल घोड़ा। जब ये पहला भाषण देते हैं तो उसको बोलते हैं धर्म चक्र परिवर्तन, इसका सिंबल है चक्र। और जब इनकी डेथ हो जाती है तो उसको बोलते हैं महापरिनिर्वाण। क्या बोलते हैं? महापरिनिर्वाण बोलते हैं। ये याद रखना गौतम बुद्ध के बारे में, गौतम बुद्ध के बारे में, ठीक है। जन्म लुम्बिनी में, पिता शुद्धोधन, माता माया, पाला था प्रजापति गौतमी ने, वाइफ यशोधरा, बेटा राहुल, घोड़ा कंटक, सारथी छन्न। ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में पीपल के पेड़ के नीचे निरंजना नदी के किनारे, पहला भाषण सारनाथ में, डेथ होगी कुशीनगर में। इसके अलावा कोई भी गौतम बुद्ध के बारे में क्वेश्चन नहीं पूछेगा। और ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि जो भी एग्जाम होगा गौतम बुद्ध और महावीर जैन से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आए तो भी मेरा नाम बदल देना, महावीर जैन और गौतम बुद्ध से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा ही आएगा इस आने वाले एग्जाम में। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कहता है बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति किसने की, किसे हुई? गौतम बुद्ध को ही, गौतम बुद्ध को ही। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कहता है 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की शाखा किसने स्थापित की? 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की शाखा किसने स्थापित की? जल्दी से बताओ। 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की स्थापना किसके द्वारा की गई? 1930 में पटना में अनुशीलन समिति की स्थापना किसके द्वारा की गई? बताओ भी क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ। जो भी स्टूडेंट ने वीडियो को शेयर नहीं किया जल्दी से शेयर करे भी। आज़ाद अंसारी, रोली, सिकंदर कुमार, प्रिया, प्रद्युमन, एन कुमारी, डेस्ट्रोय, जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया जल्दी से शेयर करें।
जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया जल्दी से शेयर करें भाई। तो 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की स्थापना किसने करी? ठीक है, जल्दी से बताओ, 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की स्थापना जो है किसके द्वारा की गई? ठीक है, किसके द्वारा की गई भी? सचिंद्र सचिंद्र नाथ सान्याल के द्वारा, सचिंद्र नाथ सान्याल के द्वारा की गई। ठीक है, सतीश चंद्र बासु जो इसके संस्थापक माने जाते हैं, सतीश चंद्र बासु, सतीश चंद्र बासु, सतीश चंद्र बासु जो है इसके संस्थापक माने जाते हैं। ठीक है, इन्होंने अनुशीलन समिति की स्थापना की। इसकी दो इंपॉर्टेंट ब्रांचें थी, एक तो कलकत्ता में थी, एक तो कलकत्ता ब्रांच थी इसकी कलकत्ता में, और एक ढाका अनुशीलन समिति, ढाका अनुशीलन समिति, और एक ब्रांच कलकत्ता अनुशीलन समिति की थी। और सचिदानंद सान्याल ने जो है अनुशीलन समिति की ब्रांच पटना में स्थापित की। अनुशीलन समिति एक जो है एक रिवोल्यूशनरी समिति थी जो क्रांति के जरिए जो है आज़ादी दिलवाना चाहती थी, जो अंग्रेज़ों को अंग्रेज़ों को भगा के जो है आज़ादी दिलवाना चाहती थी। ये अहिंसा के रास्ते पर नहीं चलती थी, थोड़ा बहुत इसका रास्ता हिंसा की तरफ था अनुशीलन समिति का। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? सासाराम में, मनोर में, सीतामढ़ी में, पावापुरी में, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? जल्दी से बताओ। जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया है जल्दी से शेयर करें। शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? जल्दी से बताओ भाई। शेरशाह का मकबरा जो है कहाँ पर है? सासाराम के अंदर, सासाराम के अंदर शेरशाह का मकबरा है। देखो हम बात करते हैं शेरशाह की, तो शेरशाह कौन था? शेरशाह को शेर खां भी कहा जाता है। शेरशाह सूरी को, शेरशाह सूरी को क्या कहा जाता है? शेरशाह सूरी को शेर खां भी कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? इसको शेर खां भी कहा जाता है, शेर खां। ऐसा कहा जाता है कि इसने एक शेर को मारा था भाई, शेर शाह ने एक शेर को मारा था और उसके बाद इसको शेर शाह सूरी कहा जाता है। बिहार की शान था क्योंकि बिहार से ही बिलोंग करता था, ठीक है। और शेर शाह की बात करें तो बिहार के जो राजा थे बहार खां लोहानी के यहाँ पर काम करता था शेर शाह, और एक दिन बिहार बहार खां लोहानी की डेथ हो गई। फिर शेर शाह ने उसकी बे, बेवा के साथ में विवाह कर लिया और शेर शाह ने फिर जो है कई सारे किलों पर कब्जा कर लिया, ठीक है। हुमायूं के लिए जो है, हुमायूं की जो है, हुमायूं को ये हुमायूं को ये परेशान करता था बार बार, ठीक है। हुमायूं बड़ा परेशान था इससे। हुमायूं का जीवन जो है एक ही जद्दोजहद में बीत गया। कभी कभी जो है शेर शाह परेशान करता था तो शेर शाह की तरफ पूर्वी भारत की तरफ भागता था, और कभी कभी गुजरात के अंदर बहादुर शाह परेशान करता था, ठीक है। तो शेर शाह के साथ जो है, शेर शाह के साथ कई सारे हुमायूं के युद्ध हुए। शेर शाह सूरी के साथ, शेर शाह सूरी के साथ कई सारे हुमायूं के युद्ध हुए, ठीक है। हुमायूं के साथ जो है चौसा का युद्ध हुआ। चौसा का युद्ध एक भिड़ंत थी। चौसा का युद्ध ने डिसाइड नहीं किया कि कौन गद्दी पर बैठेगा। चौसा का युद्ध एक मुठभेड़ थी जो 1939 के अंदर हुई, लेकिन 1940 में बिलग्राम और कन्नौज की लड़ाई हुई, बिलग्राम और कन्नौज की लड़ाई, बिलग्राम और कन्नौज की लड़ाई हुई। बिलग्राम और जो कन्नौज की लड़ाई थी, बिलग्राम और कन्नौज की जो लड़ाई हुई, लड़ाई हुई 1940 में, 1940 में जो बिलग्राम और कन्नौज की लड़ाई हुई, ये डिसाइडिंग फैक्टर था। इस लड़ाई ने डिसाइड कर दिया कि अब जो है हुमायूं गद्दी पर नहीं बैठेगा, शेर शाह सूरी गद्दी पर बैठेगा, और शेर शाह सूरी गद्दी पर बैठ गया और मुगल वंश की कुछ समय के लिए समाप्ति हो गई। 1940 में कन्नौज और जो है कन्नौज और बिलग्राम की लड़ाई के बाद, कन्नौज और बिलग्राम की लड़ाई के बाद, बाद ठीक है। इसके बाद भाई जो है, इसके बाद जो किसका शासन आता है, शेर शाह सूरी का शासन आता है। शेर शाह सूरी 1940 से लेकर 1945 तक रूल करता है, ठीक है। उसके बाद 1945 में इसकी डेथ हो जाती है और ऐसा कहा जाता है कि शेर शाह सूरी ने पाँच सालों में इतना काम किया जो किसी ने पचास साल में नहीं किया। 1700 सराय का निर्माण करवाया शेर शाह सूरी ने, जीटी रोड का निर्माण करवाया, ठीक है। अपने गवर्नमेंट को सैंतालीस सरकारों में इसने डिवाइड कर दिया, ठीक है। सैंतालीस सरकारों में अपनी गवर्नमेंट को डिसाइड कर दिया। अपना मकबरा बनवाया सासाराम के अंदर, सासाराम में अपना मकबरा बनवाया और इतने रिफॉर्म कर दिए कि इसके रिफॉर्म आगे भी जो अपनाए गए, आगे भी जो है इसके रिफॉर्म अपनाए गए, इसके रिफॉर्म आगे भी अपनाए गए अकबर के द्वारा। तो शेर शाह सूरी 45 में बम विस्फोट होने से इसकी डेथ हो गई थी 1945 में। और सूरी वंश जो है 1955 तक सूरी वंश रहा, मुगल वंश जो है 1955 तक जो गायब रहा, 1955 तक सूरी वंश रहा। उसके बाद सरहिंद और मछुआरा की लड़ाई हुई, सरहिंद और मछुआरा की लड़ाई, सरहिंद और मछुआरा की लड़ाई हुई, संधीर और मछुआरा की लड़ाई, मछुआरा की लड़ाई हुई। इस लड़ाई के बाद जो है हुमायूं को दोबारा मुगल एम्पायर को स्थापित करने का मौका मिल गया। इसके पुत्र निकम्मे थे और 1955 में दोबारा हुमायूं आ जाता है। सरहिंद और मछुआरे की लड़ाई के बाद बैरम खां हुमायूं का नेतृत्व करता है और उसके बाद दोबारा से एक मुगल वंश की स्थापना हो जाती है। लेकिन अगले ही साल जो है 1956 में हुमायूं की डेथ हो जाती है। 1956 में हुमायूं की डेथ हो जाती है, 1956 में हुमायूं की डेथ हो जाती है, ठीक है। दीनपना इसने जो है शहर बसाया था दीनपना, उसी की एक जो है लाइब्रेरी की पहाड़ियों, लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिरने से हुमायूं की डेथ हो जाती है और फिर अकबर गद्दी पर बैठता है, ठीक है। ध्यान नहीं दे रहे भी, बताओ भी क्या सिकंदर क्या कहना चाहते हैं आप? बिल्कुल ध्यान दे रहे हैं। प्रिया हमारे साथ जुड़ी हुई, जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया जल्दी से शेयर करे भाई। देखो शेर शाह सूरी की हमने बात की, शेर शाह सूरी जो है हुमायूं को हराकर गद्दी पर बैठा था, चौसा की लड़ाई, फिर मेन जो लड़ाई थी जिसने डिसाइड किया कौन गद्दी पर बैठे वो बिलग्राम और कन्नौज की लड़ाई थी 1940 में। 1940 से 45 तक शेर शाह सूरी रहा। 1955 में दोबारा से जो है हुमायूं को गद्दी हासिल करने का मौका मिला सरहिंद और मछुआरे की लड़ाई के बाद, और 1956 में दोबारा से जो है 1956 में हुमायूं की डेथ हो जाती है। सासाराम के अंदर शेर शाह का मकबरा, सासाराम के अंदर शेर शाह का मकबरा है।
फिर कहता है जियोडेसी वह विज्ञान है जो किससे संबंधित है? जियोडेसी विज्ञान जो है वो किससे संबंधित आपको बताना है। जियोडेसी विज्ञान जो है वो किससे संबंधित है? स्थलीय चट्टान की dating, dating of terrestrial rock, measurement of dimension of earth या पृथ्वी के आयाम का माप, measurement of elevation and depression of the earth, पृथ्वी की ऊंचाई और अवसाद का माप, recording the changes undergone the earth, पृथ्वी द्वारा किए गए परिवर्तनों का रिकॉर्ड करना, none of the above and more than one, none of the above, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। जल्दी से बताओ जियोडेसी क्या है भाई, जियोडेसी क्या है? इन चारों में से आपको बताने, क्वेश्चन 67 बीपीएससी में पूछा गया है। जियोडेसी क्या है जल्दी से बताओ। ठीक है, कई बार क्या होता है पढ़ाते पढ़ाते जो है ना दोनों तरफ ध्यान नहीं रहता, तो आप ये कोशिश किया करो। क्या होता है ना कि आपका जो आपकी जो कमेंट है वो मेरे को पंद्रह सेकंड लेट पहुंचता है, तो जब आप कमेंट लिखते हैं तो उस टाइम पे मैं पढ़ा रहा होता हूँ, तो ये आप जो है इसको सिंक्रोनाइज कर दिया करो कि जब मैं आपके कमेंट तभी देख पाऊंगा। मान लो जब मैं कमेंट की तरफ देख रहा हूँ तो आपके कमेंट मेरे को पंद्रह सेकंड बाद मिलते हैं। ये यूट्यूब ही करता है, पंद्रह सेकंड का दस पंद्रह सेकंड का डिले यूट्यूब के द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो वैसे तो लाइव रहती क्लास, लेकिन दस सेकंड लेट आपको जो है दस सेकंड का डिले रहता है यूट्यूब के अंदर। दस सेकंड के अंदर यूट्यूब जो है अपनी चीज़ों को सही तरह से सिंक्रोनाइज कर देता है। ठीक है, तो बताओ भी जियोडेसी कौन सा विज्ञान है? ये पृथ्वी के आयाम को नापने का विज्ञान है। ये measurement of dimension of earth, it is the science of measurement of dimension of earth, पृथ्वी के आयाम को नापने का विज्ञान है। फिर कहता महाद्वीपीय बहाव का सिद्धांत सबसे पहले किसने विकसित किया? कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी सबसे पहले किसके द्वारा दी गई? महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत सबसे पहले किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? जे जे विल्सन के द्वारा, ए वैगनर के द्वारा, ड्यू टोइटो के द्वारा, एच हेसो के द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं है, उपरोक्त में से सभी। जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ भी क्या आंसर होगा। जल्दी से बताओ कि महाद्वीपीय बहाव का सिद्धांत सबसे पहले किसने प्रतिपादित किया? देखो भाई, continental drift theory, continental drift theory बोलते हैं महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, ज्योग्राफी की ये थ्योरी है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। क्या आपको कभी लगता है कि आप जैसे वर्ल्ड मैप को देख रहे हैं, क्या आपको लगता है कि भाई ये मैप जो है, ये जो कॉन्टिनेंट है ये जुड़ सकते हैं, जहां से एक कॉन्टिनेंट कटा हुआ है वहीं से दूसरा कॉन्टिनेंट बढ़ा हुआ है, तो आपको लगता है कि ये सारे कॉन्टिनेंट जुड़ सकते हैं? कभी ना कभी आपको जरूर लगा होगा। ऐसा एक बार था भाई, जितने भी कॉन्टिनेंट थे ये पहले एक ही कॉन्टिनेंट होता था, एक महाकॉन्टिनेंट होता था, जिसको हम क्या बोलते थे, जिसको हम क्या बोलते थे, जिसको हम पेंजिया बोलते थे। ठीक है, सबसे पहले क्या होता था, एक बड़ा कॉन्टिनेंट होता था, अलग अलग कॉन्टिनेंट नहीं होते थे, पहले एक बड़ा कॉन्टिनेंट होता था। सबसे पहले एक बड़ा कॉन्टिनेंट होता था जिसको हम क्या बोलते थे, जिसको हमने नाम दिया पेंजिया, जिसको हमने पेंजिया नाम दिया। एक बड़ा कॉन्टिनेंट होता था जिसको हमने क्या नाम दिया, जिसको हमने पेंजिया नाम दिया, पेंजिया।
जिसको हमने पेंजिया नाम दिया। इसके आसपास जो समुद्र होता था इसको हमने पेंथलासा बोलते थे। जो इसके आसपास जो समुद्र होता था इसको क्या बोलते थे? इसको पेंथलासा बोलते थे। ये जो समुद्र होता था इसको हम बोलते थे पेंथलासा, इसको हम बोलते थे पेंथलासा। जो समुद्र होता था ये पेंथलासा कहलाता था, पेंथलासा समुद्र जो है ये पेंथलासा कहलाता था, पेंथलासा, पेंथलासा कहलाता था। लेकिन क्या हुआ 200 मिलियन साल पहले स्टूडेंट क्या हुआ, 200 मिलियन साल पहले यानी 20 करोड़ साल पहले, 200 मिलियन ईयर है वो, 200 मिलियन साल पहले क्या हुआ कि पेंजिया टूट गया। पेंजिया दो हिस्सों में टूट गया, अंगारा लैंड में और गोंडवाना लैंड में। पेंजिया दो हिस्सों में टूट गया, अंगारा लैंड में और गोंडवाना लैंड में। जो आपका पेंजिया था वो दो हिस्सों में टूट गया, पेंजिया जो था वो दो हिस्सों में टूट गया। और ये दो हिस्से कौन थे? अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड। जो आपका पेंजिया था वो दो हिस्सों में टूट गया और वो दो हिस्से कौन थे? अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड, अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड। जो आपका ये पेंजिया था दो हिस्सों में टूट गया, अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड, ठीक है। अंगारा, ये आपकी ऊपर वाली थी अंगारा लैंड, जिसको लोरेशिया भी कहा जाता है, अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड, अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड, अंगारा और गोंडवाना लैंड में टूट गया, अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड में टूट गया पेंजिया, ठीक है। अंगारा लैंड में और गोंडवाना लैंड में टूट गया। बीच का जो समुद्र था इसको टेथीज सी कहा जाता था, इसको क्या कहा जाता है? इसको टेथीज सी कहा जाता था, टेथीज सी कहा जाता था, ठीक है। और जितने भी आपके उत्तर की तरफ कॉन्टिनेंट है, जैसे आपका नॉर्थ अमेरिका हो गया, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका हो गया आपका, यूरोप हो गया आपका, नॉर्थ अमेरिका हो गया, यूरोप हो गया आपका, रशिया हो गया, एशिया हो गया, जो ऊपर की तरफ है, जो भूमध्य रेखा से ऊपर की तरफ है, ये कॉन्टिनेंट जो हैं ये सारे अंगारा लैंड से टूटकर बने हैं, ठीक है, अंगारा लैंड से टूटकर बने हैं। और जो नीचे की तरफ कॉन्टिनेंट है, नीचे की तरफ कॉन्टिनेंट है, जैसे आपके साउथ अमेरिका हो गया, अफ्रीका हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ये सभी किससे टूटकर बने हैं? ये सभी आपके गोंडवाना लैंड से टूटकर बने, गोंडवाना लैंड से टूटकर बने हैं। भारत एक एक्सेप्शन है, भारत ऊपर की तरफ है, भूमध्य रेखा से ऊपर की तरफ है, लेकिन भारत जो है गोंडवाना लैंड से टूटकर बना है। याद रखना, भारत कहाँ से टूटकर बना है? भारत गोंडवाना लैंड से टूटकर बना है, गोंडवाना लैंड से टूटकर बना, गोंडवाना लैंड से टूटकर बना है, ठीक है। तो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जो अलग हुई थी, गोंडवाना लैंड से इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट अलग हुई थी, ऑस्ट्रेलिया नीचे की तरफ चला गया, इंडिया ऊपर की तरफ चला गया। इंडिया ने फिर यूरोप और एशिया, यूरो, यूरेशिया की प्लेट को टक्कर मारी, तो फिर हिमालय की फॉर्मेशन हुई, हिमालय की फॉर्मेशन हुई, ठीक है। तो ये आप याद रखना, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी किसके द्वारा दी गई? एल्फ्रेड वैगनर के द्वारा दी गई, एल्फ्रेड वैगनर के द्वारा, एल्फ्रेड वैगनर के द्वारा कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी दी गई, एल्फ्रेड वैगनर के द्वारा। तो किसने दी continent drift theory? Alfred Wegener ने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी दी। तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी कहती है तो शुरुआत में पेंजिया होता था और पेंजिया के आसपास के समुद्र को पेंथलासा बोलते थे, एक ही कॉन्टिनेंट होता था। 200 मिलियन साल पहले पेंजिया दो हिस्सों में टूट गया, अंगारा लैंड में और गोंडवाना लैंड में। बीच के पानी को टेथीज सी हमने कहा, और जितने उत्तर की तरफ कॉन्टिनेंट है वो अंगारा लैंड से बने हैं और दक्षिण की तरफ है कॉन्टिनेंट है वो गोंडवाना लैंड से बने हैं। भारत कहाँ से टूटकर बना है? भारत जो है गोंडवाना लैंड से टूटकर बना है, भारत जो है वो गोंडवाना लैंड से टूटकर बना है। जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है जल्दी से स्टूडेंट वीडियो को लाइक शेयर करें। जो भी स्टूडेंट ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया जल्दी से लाइक शेयर करें भाई, ठीक है। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कहता है कि सुंडा ट्रेंच जो है किस द्वीप के समानांतर है। आपको बतानी है कि सुंडा ट्रेंच किस द्वीप के समानांतर है, ठीक है। सुंडा ट्रेंच कहां पर अभी सुंडा ट्रेंच आपको बताओ जल्दी से, सुंडा ट्रेंच जो है किस द्वीप के समानांतर है, किस द्वीप के समानांतर है सुंडा ट्रेंच, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। सुंडा ट्रेंच किस द्वीप के समानांतर है, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। सुंडा ट्रेंच जो है किस द्वीप के समानांतर है। जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया जल्दी से लाइक शेयर करें भाई। सुंडा ट्रेंच किस द्वीप के समानांतर है, तो सुमात्रा के समानांतर, याद रखना सुमात्रा के। सुंडा ट्रेंच जो है ये ये कहाँ पर है, सुंडा ट्रेंच जो है ये आपका कहाँ पर है भाई, सुंडा ट्रेंच जो है कहाँ पर है, ये एशिया के अंदर है। सुंडा ट्रेंच एशिया की ट्रेंच है। सुंडा ट्रेंच को जावा ट्रेंच भी बोलते हैं, जावा ट्रेंच भी बोलते हैं, सुंडा ट्रेंच को जावा ट्रेंच भी बोलते हैं, ठीक है। ट्रेंच क्या होती है भाई, ट्रेंच को गर्त बोलते हैं हिंदी में, ट्रेंच को हिंदी में गर्त बोलते हैं। और जहां पर एक प्लेट दूसरी प्लेट के अंदर घुसती है उसको गर्त बोलते हैं। जैसे भाई आप समुद्र की तरफ आओगे, आप कॉन्टिनेंट से जब समुद्र की तरफ आओगे, जैसे कॉन्टिनेंट से जब आप समुद्र की तरफ आ रहे हैं तो सबसे पहले कॉन्टिनेंटल आपका जो है आपका क्या आता है, सबसे पहले आपका इस तरीके से आता है, फिर कॉन्टिनेंटल राइज आता है, फिर आपका जो है आपका आपका जो है कॉन्टिनेंटल स्लोप, कॉन्टिनेंटल राइज, फिर प्लेन्स आ जाते हैं, फिर जो है आपका मिड ओशन रिज आती है और फिर आपकी ट्रेंच आती है। तो ट्रेंच क्या है, जहां पर एक प्लेट दूसरी प्लेट में घुस रही है उसको कॉन्टिनेंटल, उसको क्या बोलते हैं, गर्त बोलते हैं, ठीक है। तो गर्त क्या है, जहां पर एक प्लेट दूसरी प्लेट के अंदर घुस रही है। और दुनिया की सबसे गहरी गर्त क्या है, दुनिया की सबसे गहरी जो ट्रेंच है वो मारियाना ट्रेंच, याद रखना मारियाना ट्रेंच जो है दुनिया की सबसे गहरी ट्रेंच है, मारियाना ट्रेंच। मारियाना ट्रेंच किस महासागर के अंदर है, मारियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर के अंदर है, प्रशांत महासागर के अंदर मारियाना ट्रेंच मौजूद है। मारियाना ट्रेंच कहाँ पर है, मारियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर के अंदर मौजूद है, प्रशांत महासागर में मारियाना ट्रेंच मौजूद है। आगे फिर हम बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कहते हैं कि प्रभावी कोरियोलिस बल किसका परिणाम होता है। एक प्रभावी कोरियोलिस बल जो है वो क्यों बनता है, कोरियोलिस जो फोर्स है वो क्यों बनता है। जो कोरियोलिस फोर्स होता है वो स्टूडेंट सोलर सिस्टम के कारण बनता है, धरती की रोटेशन के कारण बनता है, या धरती के इंटीरियर के कारण बनता है, कलर और गल्फ स्ट्रीम के कारण बनता है, और कोलोराडो और गल्फ स्ट्रीम के कारण बनता है, नन ऑफ the above. सौर प्रणाली के कारण, सौर पृथ्वी घूर्णन के कारण, पृथ्वी के इंटीरियर के कारण, कोलोराडो और गल्फ स्ट्रीम के कारण, उपरोक्त में से कोई नहीं है, उपरोक्त में से सभी। कोरियोलिस फोर्स जो है वो किसका परिणाम है, किस कारण से कोरियोलिस फोर्स बनता है। जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर करें भाई। कोरियोलिस फोर्स किसका परिणाम है, कोरियोलिस फोर्स किसका परिणाम है।
ठीक है, स्टूडेंट कह रहे हैं कि सर रोटेशन का परिणाम है। देखो भाई क्या होता है, मैं आपको बताऊंगा कि धरती की रोटेशन जो होती है, हमेशा हवा जो है, जो भी हवा है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहती है। कोई भी अगर हवा है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहती है। पृथ्वी पर कई सारी प्रेशर बेल्ट्स हैं, कई पृथ्वी पर जो है कई सारी प्रेशर बेल्ट है, कई सारी प्रेशर बेल्ट है पृथ्वी पर। जैसे ये जो है ये आपकी लो प्रेशर बेल्ट है, ये आपकी लो प्रेशर बेल्ट है, ये आपकी लो प्रेशर बेल्ट है। फिर ये आपकी हाई प्रेशर बेल्ट है, ये आपकी क्या है, हाई प्रेशर बेल्ट है। जीरो डिग्री पर लो प्रेशर बेल्ट होती है और करीब करीब जो है आपका आपका तीस डिग्री के करीब हाई प्रेशर बेल्ट होती है, तीस डिग्री के करीब हाई प्रेशर बेल्ट होती है। ये आपकी हाई प्रेशर बेल्ट है, ये आपकी हाई प्रेशर बेल्ट है, ये हाई प्रेशर बेल्ट है। ये बेल्ट क्यों बनती है? बेल्ट जो है ये बेल्ट बनती है आपका इवेपोरेशन के कारण ये बेल्ट बनती है। इवेपोरेशन के बाद हवा उठती है और हवा फिर गिरती है, इन कारण से अलग अलग बेल्ट बन जाती है। और ये एक रूल लिख लो कि हवा हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहती है। हवा जो है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहती है। अगर रूम में अगर कोई छेद कर दो तो बाहर से आपको हवा महसूस होगी, क्योंकि अंदर हवा कम है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवा बहती है। तो हवा किस डायरेक्शन में बहेगी भाई? हवा किस डायरेक्शन में बहेगी? हवा बहेगी इस डायरेक्शन में, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहेगी। बहेगी कि नहीं बहेगी? बहेगी कि नहीं बहेगी? हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहेगी। तो इस तरीके से हवा बहेगी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। लेकिन हवा रियलिटी में ऐसे नहीं बहती है। जो रियलिटी में हवा ऐसे नहीं बहती है, हवा मुड़ जाती है। क्यों मुड़ जाती है? धरती की रोटेशन के कारण मुड़ जाती है। हवा की डायरेक्शन बदल जाती है, हवा बिल्कुल सीधी नहीं बहती, हवा की डायरेक्शन बदल जाती है। और यही हवा की डायरेक्शन जो बदलती है एक फोर्स के कारण बदलती है, धरती की रोटेशन के कारण, जिसको हम कोरियोलिस फोर्स बोलते हैं। जिसको हम क्या बोलते हैं? Coriolis force. तो कोरियोलिस फोर्स क्यों लगता है? कोरियोलिस फोर्स बल क्यों लगता है? कोरियोलिस फोर्स पृथ्वी के घूर्णन के कारण लगता है, धरती की रोटेशन के कारण लगता है। धरती की रोटेशन कारण लगता है, क्यों लगता है और इससे क्या प्रभाव पड़ता है? इससे हवाएं बिल्कुल सीधी नहीं बहती, हवाएं की डायरेक्शन मुड़ जाती है। हवाएं जो हैं, हवाएं ऊपर ऊपरी उत्तरी गोलार्ध में राइट की तरफ मुड़ जाती हैं। हवाएं जो है उत्तरी गोलार्ध में राइट की तरफ मुड़ जाती हैं। उत्तरी गोलार्ध में हवाएं जो है राइट की तरफ मुड़ जाती हैं। उत्तरी गोलार्ध में हवाएं जो हैं वो राइट की तरफ मुड़ जाती हैं। उत्तरी गोलार्ध में राइट की तरफ हवाएं मुड़ जाती हैं और दक्षिणी गोलार्ध में लेफ्ट की तरफ मुड़ जाती हैं। दक्षिणी गोलार्ध में लेफ्ट की तरफ और उत्तरी गोलार्ध में राइट की तरफ मुड़ जाती हैं। ठीक है, तो क्या होता है भाई, हवाएं मुड़ जाती है कोरियोलिस फोर्स के कारण जो हवाएं मुड़ जाती हैं। जो उत्तरी गोलार्ध है यानी नर्दन जो हेमिस्फीयर है, उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में राइट की तरफ, उत्तरी उत्तरी गोलार्ध में राइट की तरफ मुड़ जाती हैं, राइट की तरफ हवाएं मुड़ जाती हैं। और दक्षिणी गोलार्ध में क्या होता है, दक्षिणी गोलार्ध में लेफ्ट की तरफ, दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणी गोलार्ध में लेफ्ट की तरफ हवाएं मुड़ जाती हैं, लेफ्ट की तरफ हवाएं मुड़ जाती हैं, लेफ्ट की तरफ। तो यही इसको क्या बोलते हैं, कोरियोलिस फोर्स बोलते हैं। और कोरियोलिस फोर्स क्यों लगता है? कोरियोलिस फोर्स धरती की रोटेशन के कारण कोरियोलिस फोर्स लगता है। धरती की जो रोटेशन होती है उसके कारण कोरियोलिस फोर्स लगता है, ठीक है। तो ये कोरियोलिस फोर्स है, पृथ्वी के घूर्णन के कारण, धरती की रोटेशन के कारण जो है हवाएं की डायरेक्शन बदल जाती है। ये देखो उत्तरी गोलार्ध में राइट की तरफ और दक्षिणी गोलार्ध में, ये ये भूमध्य रेखा दक्षिणी गोलार्ध में जो है लेफ्ट की तरफ। आगे फिर हम बात करते हैं, आगे फिर हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, जिसने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया जल्दी से लाइक शेयर करें भाई। अगला क्वेश्चन कहता है, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से किस देश की मृत सागर के साथ सीमा नहीं लगती है? किस देश की मृत सीमा के साथ आपका डेड सी के साथ सीमा नहीं लगती है? किस देश की डेड सी के साथ सीमा नहीं लगती है? जल्दी से बताओ भाई, किस देश की डेड सी के साथ सीमा नहीं लगती है? डेड सी के साथ किसकी सीमा नहीं लगती है, कौन बताएगा? देखो क्वेश्चन मैं आपको घर के लिए देता हूं, ठीक है। तो डेड सी के साथ किसकी सीमा नहीं लगती? हो सकता है स्टूडेंट की कल क्लास ना हो और मंडे को टीचर्स डे है और आ, आ, हम सभी सेलिब्रेट कर रहे हैं, जितने भी अध्यापक हैं उनको adda247 जो है उनको आ, उस, उनको सम्मानित करेगा और उनको सेलिब्रेट कर, करवाएगा। कहीं पर हम जो है घूमने जाएंगे टीचर्स डे के दिन, ठीक है। और लेकिन पूरी कोशिश मैं करूंगा कि आपका समय खराब ना हो और आप पढ़ते रहें, आप किताबें पढ़ते रहें, जरूर क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहें। और दो दिन में आप जो है ना, जो हमारे स्टूडेंट जिनका एग्जाम है, आप करंट अफेयर प्रिपेयर कर सकते हैं, दो दिन में करंट अफेयर कर सकते हैं। मैं भी पूरी कोशिश करूंगा कि आपको ट्यूसडे से करंट अफेयर आपके लिए लेकर आऊँ, ठीक है। मैं पूरी कोशिश करूंगा ट्यूसडे से करंट अफेयर लेकर आने की। अभी एक क्लास और बाकी है, एक क्लास और बाकी जिसमें आपका सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। और आपके टोटल तीन बीपीएससी के पेपर मैं कंप्लीट कर दूंगा और तीन जो आपके जितेंद्र सर कंप्लीट कर देंगे, तो छह आपके बीपीएससी के पेपर हो जाएंगे। फिर हम मॉक टेस्ट शुरू करेंगे और मैं पूरी कोशिश करूंगा कुछ ना कुछ करंट अफेयर में भी आपके लिए लाने की, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम प्रिपेयर करेंगे, इस तरीके से हम प्रिपेयर करेंगे। और आपको जो है, जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं जिनका एग्जाम नज़दीक है, तो उनको मैं राय देना चाहूँगा कि आप वो चीज़ करें। फिलहाल आपके पास ज़्यादा समय नहीं है, आपके पास बीस दिन है। इन बीस दिन में कैसे आप प्रिपेयर कर सकते हैं, बीस दिन के अंदर जो है आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले स्टूडेंट क्या करना है, आपको सबसे पहले जो है, सबसे पहले ऐसी चीज़ करनी है, कॉस्ट बेनिफिट देखना है। कॉस्ट बेनिफिट देखना आपको, कॉस्ट बेनिफिट आपको देखना है, कितना कॉस्ट हो रहा है और कितना बेनिफिट हो रहा है, कितना कॉस्ट हो रहा है, कितना बेनिफिट हो रहा है। आपको सबसे पहले ऐसी चीज को प्रिपेयर करना है जिसमें समय कम लगता है और जिसका वेटेज ज्यादा है। तो समय कम लगता है और वेटेज ज्यादा है, एकमात्र ऐसी चीज है करंट अफेयर। करंट अफेयर में समय कम लगेगा, चार दिन या तीन दिन, पांच दिन, छह दिन अगर ढंग से पढ़ लोगे आप, हर एक चैप्टर से रिलेटेड, अगर आप हर एक चैप्टर से रिलेटेड अगर आप जो है करंट अफेयर कंप्लीट कर लोगे, हर एक चैप्टर से रिलेटेड अगर करंट अफेयर कंप्लीट कर लोगे अगर हर एक चैप्टर से रिलेटेड पचास साठ क्वेश्चन भी अगर आपने कंप्लीट कर लिया हर एक मंथ से रिलेटेड, जुलाई अगस्त सितंबर, जुलाई अगस्त से रिलेटेड, और पिछले सात आठ महीने का करंट अफेयर आपने कंप्लीट कर लिया और नौ महीने का भी कर सकते हो, ठीक है, तो आपके कम से कम बीस पच्चीस क्वेश्चन पक्के हो जाते हैं, बीस पच्चीस क्वेश्चन आपके पक्के हो जाते हैं। तो सबसे पहले आपको करंट अफेयर करना है, सबसे पहले आपको करंट अफेयर करना है, करंट अफेयर सबसे पहले आपको करना है। तो करंट अफेयर में जो है कॉस्ट टू बेनिफिट रेशो काफ़ी जो है आपका कॉस्ट काफ़ी कम है और बेनिफिट काफ़ी ज़्यादा है। पच्चीस क्वेश्चन तो आएंगे करंट अफेयर से, इनको आप तीन चार दिन में इन पच्चीस नंबर को पक्का कर सकते हो। फिर जो है आपको जितनी भी जीएस है, जो भी आपकी जीएस है, जो भी आपकी हिस्ट्री है, पॉलिटी है, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, साइंस है, साइंस है, इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमी आप कह सकते हो, economy and economics, economy economy है आपकी, ज्योग्राफी के साथ में एनवायरनमेंट है, ज्योग्राफी के साथ में एनवायरनमेंट है, हिस्ट्री के साथ में कल्चर है, हिस्ट्री के साथ में कल्चर है, ठीक है, साइंस के साथ में टेक्नोलॉजी है, साइंस के साथ में टेक्नोलॉजी है। तो ये जो है आपके दो ऑप्शन हो सकते हैं। हो सकता है कि आपने पूरा साल पढ़े हो, ये ऑप्शन हो सकता है, ठीक है, पूरा साल पढ़े हो तो ये रिवीजन का समय है, रिवीजन करते रहें, ठीक है, तैयारी में कुछ घंटे रिवीजन के ज़रूर दें। तो आपको अगर आप पहले पढ़े हो तो रिवीजन अगर आप करें, रिवीजन अगर आप करें, और रिवीजन के साथ साथ ऐसा नहीं कि रिवीजन के साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करोगे, क्वेश्चन डेली बेसिस पे क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, ठीक है। और अगर आपने पहले नहीं पढ़ा हुआ तो ये समय है क्वेश्चन लगातार क्वेश्चन क्वेश्चन करने का, कि क्योंकि क्वेश्चन से चीज़ें एग्जाम ओरिएंटेड जो हैं आप रहते हो और एग्जाम से रिलेटेड चीज़ें आप पढ़ते हो, उसके आसपास के क्वेश्चन आप पढ़ते हो, बहुत ज़्यादा चांस होते हैं कि क्वेश्चन के जरिए आप चीज़ें करोगे तो एग्जाम में कहीं ना कहीं हिट जरूर होगा। ठीक है, थ्योरी जब हम पढ़ते हैं कई बार हम दूसरे ट्रैक पर चले जाते हैं, पता ही नहीं चलता है, कई बार ऐसी चीज़ों को पढ़ने में समय वेस्ट कर देते हैं जो एग्जाम में आती नहीं है। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, ठीक है, तो रिवीजन करनी है और क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, चीज़ों को क्वेश्चन के जरिए पढ़ना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। फिलहाल जो है थ्योरी पढ़ने का समय नहीं है, थ्योरी पढ़ना नहीं शुरू करना। अगर थ्योरी पहले पढ़ी हो तो रिवीजन कर सकते हो, लेकिन नई थ्योरी पढ़ने का समय फिलहाल नहीं है, नई थ्योरी नहीं पढ़नी आपको, ठीक है। और तीसरी फिर आपकी चीज़ है बिहार, बिहार जीएस की तैयारी करें और एक लिमिट तय करें भाई, बिहार जीएस पे और मैथ्स पे, बिहार जीएस पर मैथ्स पे एक लिमिट तय करें कि मैं इतना ही समय दूंगा, इतने से समय ज़्यादा नहीं दूंगा। ये लिमिट आपको तय करनी है आपकी अपनी तैयारी के अनुसार कि इतना ही समय दूंगा, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जिनका कोई अंत नहीं है, अनंत है ये। तो एक लिमिट तय करें, इतने समय में जो भी पढ़ा जाएगा उतना मैं पढ़ूंगा और इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं पढ़ूंगा, ठीक है, लिमिट तय करें। तो इस तरीके से आप एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं। और मॉक टेस्ट जरूर लगाएं। मान लो आपका एग्जाम जो है नौ से आपका एग्जाम ग्यारह बजे तक है या आपका दस से बारह बजे तक एग्जाम है, तो जिस टाइम पे एग्जाम होगा उस टाइम पे डेली एक मॉक टेस्ट लगाना है, जिससे क्या होगा उस टाइम पे आप आदी हो जाएंगे एग्जाम को लिखने के, वो टेंशन आपकी गायब हो जाएगी उस टाइम पे। आप देखना, गारंटी मैं देता हूँ, एग्जाम अगर नज़दीक है तो उस टाइम पे आपको उसी टाइम पे लगाना है जिस टाइम पे एग्जाम आपका इक्कीस तारीख को, उसी टाइम पे आपको डेली मॉक लगाना है। फिर एग्जाम की टेंशन देखना, उस दिन बिल्कुल टेंशन नहीं रहेगी आपकी। तो इस तरीके से आप तैयारी कर सकते हैं।
ठीक है। तो कोई भी हमारा ऐसा स्टूडेंट है जिसको कोई भी डाउट एग्जाम से रिलेटेड, तो आप बता सकते हैं भाई, आपके हर एक डाउट को हम सोल्व करेंगे। कोई भी हमारा ऐसा स्टूडेंट है जिसको कोई भी डाउट है एग्जाम से रिलेटेड, तो आप बता सकते हैं भाई, कोई भी डाउट है अगर आपको, अगर ऐसा कोई स्टूडेंट है जिसके कमेंट का जवाब हम नहीं दे पाए तो आप बता सकते हैं, ठीक है। प्रिया जो है हमारी जुड़ी हुई हैं, प्रिया और प्रद्युमन जुड़े हुए हैं, एन कुमारी और ठीक है, ठीक है। तो और कोशिश करनी है भाई, कोशिश करनी है, समय वेस्ट नहीं करना। हो, बहुत बार लगेगा इस 20 दिन में, अगर पेपर आपका नज़दीक है तो 20 दिन में कई बार लगेगा, 20 दिन में पेपर कई बार आपको लगेगा कि आपको जो है, आपको बिल्कुल तैयारी नहीं है, आपका क्या होगा, एग्जाम होगा नहीं होगा, लेकिन जो इस समय को झेल जाएगा और लगातार पढ़ता रहेगा वही जो है सफलता चूमेगा भाई। तो ये आपको जो पूरी कोशिश करनी है, ठीक है। तो ख़त्म करते हैं सेशन को, और अब हो सकता है कि आपको ट्यूसडे को मुलाकात हो, अगर कल और परसों में समय लगेगा तो ज़रूर मैं क्लास लूँगा, और हो सकता है ट्यूसडे को क्लास हो, कल संडे है और मंडे को हम जो है टीचर्स डे सेलिब्रेट होगा यहाँ पे। तो बीच बीच में आपको ऐसा नहीं कि तैयारी छोड़ देनी है, तैयारी लगातार करते रहें, और मैं भी पूरी कोशिश करूँगा बीच में अगर समय मिलेगा तो आने की, ठीक है। Thank you, take care, bye bye.